I think I am live now. Yes, I am live now. कैसे हो भाई सब लोग? बढ़िया, हाँ, बढ़िया होना भी चाहिए। तो एक बार आप सभी को फिलहाल नए साल की पहली क्लास पर स्वागत है। और नए साल की पहली क्लास पे हम लोग क्लास करने जा रहे हैं दिसंबर का जलजला, यानी कि पिछले महीने हमने क्या पढ़ा उसके ऊपर एक क्विक भी क्विक नज़र डालेंगे, एक ज़रा सी बारीक नज़र डालेंगे। एक्चुअल में आप हमेशा मैं जब भी मंथली Current Affairs पढ़ाता हूँ तो उससे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि भाई आपका मंथली Current Affairs किस तरह से इंपॉर्टेंट है और daily Current Affairs किस तरह से इंपॉर्टेंट है। daily Current Affairs मतलब सब कुछ, मंथली Current Affairs का मतलब ये होता है कि कुछ ऐसी न्यूज़ होती हैं जिन्हें आपको एक बार और रिकॉल कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग बहुत डिटेल में नहीं करेंगे और कोशिश करेंगे कि सेशन छोटा से छोटा किया जा सके ताकि आप इसका मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकें, क्योंकि अगर मैं दो ढाई तीन घंटे का अगर इसे बना दूंगा तो फिर ये आपके लिए बिल्कुल भी फ्रूटफुल नहीं रहता है। तो इसको कम समय में हम लोग करने की कोशिश करेंगे। और आप सभी से गुजारिश है कि भाई वीडियो थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। आप में से कुछ लोग नए होंगे और मेरा इस तरह का गेटअप देख करके ही रात में काला चश्मा लगाए हुए बैठा हुआ आदमी, तो आपको लग सकता है कि ये आदमी थोड़ा सा हिला हुआ है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये चश्मा सिर्फ और सिर्फ लगाना मेरी मजबूरी है। हर वीडियो के पहले मैं ये डिक्लेयर कर रहा हूँ कि भाई मेरी समस-, आँख में समस्या होने की वजह से मैं ये काला चश्मा लगाता हूँ। फिलहाल जैसे ही समस्या दूर हो जाएगी मैं अपने वापस सफ़ेद चश्मे पे आ जाऊंगा। तो चश्मे को लेकर के मेरी क्वालिटी और कंटेंट का अंदाज़ा मत लगाइए, एक बार क्लास करके देखिए, आपको पता चल जाएगा। उम्मीद करता हूँ बढ़िया। हम्म, हाँ, ये कह सकते हैं क्रैक इंग्लिश की daily Current Affairs मतलब एवेंजर्स और monthly current affairs Avenger assemble. <laughs> सही है। आ, सतत से फतेह तक, बहुत बढ़िया Akanksha Singh, very very good morning. दो तीन आवर का टू पार्ट हो सकता है सर। देखिए कोई फायदा नहीं है, आप सिर्फ रिवाइज कर लीजिए। और अच्छा एक चीज़ मैंने और सोची है कि मैं एक काम करता हूँ आपको कि जितना भी अभी तक हम लोगों ने Current Affairs किया है उसका वन लाइनर अब से हम लोग उसको शुरू कर देते हैं। वन लाइनर के फॉर्म में आपको पीडीएफ दे दूं, क्योंकि एक दो एक या दो पेज की एक ऐसी पीडीएफ आपको मिल जाए जिसमें पूरे एक एक लाइन हो कि ये न्यूज़ आई थी, ये न्यूज़ आई थी, ये न्यूज़ आई थी, तो मुझे लगता है रिकॉल करना ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप क्या कहते हैं कि हाँ वन लाइनर के फॉर्म में इस तरह से मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? ठीक है, यस सर, स्टार्ट करें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फटाक से इसका आंसर करिए। और कुछ लोग कह रहे होंगे सर बोर्ड पर क्यों नहीं आए, उसकी वजह सबसे बड़ी ये रही है कि बोर्ड लाइट नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, विदाउट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड चलता नहीं है। तो किस भारतीय मूल के कार्यकारी को ट्विटर का नए सीईओ, सीईओ नियुक्त किया गया है? तो वो है पराग अग्रवाल। तस्वीर आप देखना चाहें तो मेरे पास उनकी तस्वीर भी है। तो right answer is Parag Agrawal. Twitter के नए सीईओ कौन बने हैं? पराग अग्रवाल। बताते जाइए, ऑप्शन करते जाइए। जर्मनी के अगले चांसलर कौन होंगे? सिर्फ आंसर करिए और जो आपके सामने आ रहा है उस न्यूज को रिकॉल करिए, बाकी डिटेल हम लोग daily Current Affairs में कर लेते हैं। ठीक है, तो जर्मनी के नए अगले चांसलर बने हैं आपके ओलाफ स्कॉल्ज। ओलाफ स्कॉल्ज जो हैं उन्होंने आपका एंजेला मर्केल की जगह ली है। जर्मनी के बारे में आपको ये याद रखना चाहिए कि विश्व की पहली फर्स्ट सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन, विश्व की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन खुद ही चल रही है, वो किसने चलाई है? वो जर्मनी ने ही चलाई है। यानी कि स्वतः चालित ट्रेन जो है वो जर्मनी ने अभी हाल ही में शुरू की थी। तो ओलाफ स्कॉल्ज जो है जर्मनी के अगले चांसलर होंगे, जिन्होंने एंजेला मैर्केल का स्थान लिया है। स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तस्वीर भी आप देख सकते हैं, पहली महिला प्रधानमंत्री बनी और कुछ दिनों बाद ही इनको इस्तीफा देना पड़ गया। फिर उसके बाद ये दोबारा स्वीडन की प्रधानमंत्री बनी और पहली महिला प्रधानमंत्री के नाम के रूप में है मैगलेना एंडरसन। मैगलेना एंडरसन जो है ये स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। और क्या आप जानते हैं कि स्वीडन की संसद को क्या कहा जाता है? स्वीडन की संसद को कहा जाता है रिक्सडैग। स्वीडन की संसद को क्या कहा जाता है? स्वीडन की संसद को कहा जाता है रिक्सडैग। तो इन्होंने स्टीफन लोफेन का स्थान लिया है। अगर आपको स्वीडन का स्टीफन लोफेन याद आ रहे हैं तो उनको हटा दीजिएगा, इसकी जगह कौन आ जाएंगे? आपके मैग्डालेना एंडरसन हो जाएंगे। किस देश ने कहा कि 2025 तक हम दुनिया का पहला तैरता शहर स्थापित हो जाएगा, यानी कि विश्व का पहला तैरता हुआ शहर। अब जैसे जैसे समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है तो भाई तैरते शहर की जरूरत तो पड़ेगी, भाई आदमी जाएगा कहाँ, जमीन पे पानी भर जाएगा। तो तैरता हुआ शहर जो डेवलप करने जा रहा है वो है साउथ कोरिया। और ये कब तक इसे डेवलप कर लेगा? 2025 तक जो है साउथ कोरिया इसे डे कर लेगा। ठीक है, बिहार एग्जाम अच्छा गया है, बहुत बढ़िया अविनीश रंजन। शेयर करते रहें वीडियो को। South Korea is the right answer. और ये तैरते हुए शहर की फोटो आप देख सकते हैं। कोई टेंशन मत लेना, मतलब कोई भी लोड मत लेना कि अगर कोई डेटा याद नहीं आता तो लोड मत लो, बिल्कुल भी लोड लेने की जरूरत नहीं है। कोई भी जब सेशन कराया जाता है, कोई भी वीडियो कराया जाता है, कोई भी क्लास कराई जाती है, तो उसके बाद लोड कम होना चाहिए कि भाई आपने इतना तैयार कर लिया, अब उसके बाद लोड कम होना चाहिए। आप सोच रहे हैं कि आपका लोड बढ़ रहा है, हे भगवान ये कैसे याद होगा, तो कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ अपने आप ही आपको याद आएगा और आप देखेंगे कि बड़ा कॉन्फिडेंट आपको यहाँ पर फील होगा। ध्यान रखिएगा ये बुसान शहर के पास है। ये कहाँ पर है? बुसान शहर के पास है। आप केवल एबीसी आंसर करते जाइए, आप केवल एबीसी आंसर करिए। अगला करिए। अच्छा, अभी साउथ कोरिया का आपको याद होगा कि उन्होंने नूरी नाम का पहला होम ग्रोन रॉकेट जो है वो लॉन्च किया है ना। नूरी, नूरी याद रखिएगा, है ना, याद रखिएगा नूरी। आगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। तीस नवंबर 2021 को रिकॉर्ड सातवीं बार पुरुषों का बैलन डी और अवार्ड किसने जीता है? बैलन डी और अवार्ड जो है वो लियोनेल मेसी ने जीता है, सातवीं बार, रिकॉर्ड सातवीं बार। बैलन डी और पुरस्कार जो है ये आपका क्यों दिया जाता है? ये एक फ्रांस की पत्रिका द्वारा दिया जाता है, फ्रांस की फुटबॉल पत्रिका द्वारा दिया जाता है और 1956 से हर साल दिया जा रहा है, 1956 से हर साल दिया जा रहा है। सारी डिटेल है यहाँ पर, अगर आप पीडीएफ से पढ़ना चाहेंगे तो उसे पढ़ लेंगे। बस आप अभी आप क्या करो, बस रिकॉल करो चीजों को। हाँ, बैलन डी और जो है वो किसने जीता था? लियोनेल मेसी ने जीता था। ठीक, बहुत बढ़िया। हाल ही में इंटरपोल के अध्यक्ष कौन चुने गए? क्वेश्चन बहुत ज्यादा है क्योंकि इस दिसंबर में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज थी, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा तेज चल रहा हूँ। इंटरपोल इंटरनेशनल पुलिस है ना, तो इंटरपोल का मुख्यालय कहां पर है बता सकते हैं क्या?
इंटरपोल का मुख्यालय जो है वो आपका फ्रांस में है और उन्नीस सौ तिरासी में नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में इसकी स्थापना की गई थी। नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वो आपका कहाँ पर है? फ्रांस में है इंटरपोल। और वर्तमान समय में इसके जो हेड बनाए गए हैं वो हैं अहमद नासर अल रईसी। अहमद नासर अल रईसी किस देश से आते हैं? यूएई से आते हैं। किसी भी संस्था में कोई भी अपॉइंट हो रहा है तो उसके बारे में आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि वो कहाँ से आता है, ठीक है, इसको याद रखिए। फ्रांस में है, इसका मुख्यालय फ्रांस में है। इसके अलावा भा, एक भारतीय हैं, उनका नाम है प्रवीण सिन्हा, जो सीबीआई के विशेष निदेशक हैं। उन्हें इंटरपोल की कार्य समिति के लिए एशिया से प्रतिनिधि चुना गया है, उन्हें एशिया से प्रतिनिधि चुना गया है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, है ना। और ये कौन सी बैठक हुई इंटरपोल की? नवासीवीं आम सभा बैठक इसकी कहां पर हुई थी? इस्तांबुल तुर्की में हुई थी। तो क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि कहां पर बैठक हुई, तो तुर्की में बैठक हुई, जहां पर कौन चुने गए हैं? अहमद नसीर अल राइसी, ये विवादित अधिकारी हैं, यूएई के हैं, उनको चुना गया है इंटरपोल। हाल ही में मलेशिया ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप 2021 का पुरुष खिताब किसने जीता? भाई आप लोग ने अभी तक शेयर नहीं किया है वीडियो को, अभी तक लाइक भी नहीं किया है, तो लाइक वाइक कर दो और शेयर कराओ एकदम दम लगा के पूरी ताकत से, बहुत बढ़िया, ठीक है। हाल ही में Malaysia open squash championship, squash का एक ही खिलाड़ी है अपने पास, बहुत बेहतरीन, क्या नाम है उनका? सौरभ घोषाल। तस्वीर देखना चाहेंगे क्या आप? देखना चाहेंगे तस्वीर उनकी? ये लीजिए आपके सामने उनकी तस्वीर भी हाजिर है। बहुत मेहनत से current affairs तैयार किया जाता है। Right answer is Saurav Ghosal. Squash जानते हैं ना? स्क्वैश तो जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं क्या? स्क्वैश, ठीक है। अरे मुन्ना भैया करुणेश मिश्रा, ये तुम लोग मुन्ना भैया मुन्ना भैया क्यों कहते रहते हो? हाँ, मेरी शक्ल मिलती है क्या मुन्ना भैया से? यार बहुत गाली देता है वो तो, मतलब बड़ा ही गंदा लगता है, मतलब है, मतलब उन्होंने रोल किया है दिव्येंदु शुक्ला ने, बढ़िया रोल किया है उन्होंने मिर्जापुर में, लेकिन तुम लोग मुझे क्यों कहते हो? मैंने काला चश्मा लगा रखा है इसलिए, मैंने पहले बताया आंख में प्रॉब्लम है यार, मजाक मत उड़ाया करो किसी का, किसी का मजाक मत उड़ाया करो। सनसनी current affairs की जी, जिसने भी खुद को खर्च किया है दुनिया ने उसी को गूगल पे सर्च किया है। यार दीपक लखेरा एकदम पूरा परफॉर्म में हो आज, भोकाल मार रहे हो। चलो अगला करो। किस राज्य सरकार ने संजय दत्त को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है? ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसने साइन किया? अच्छा, अगर मैं आपको ये बता दूं कि यहां के राज्यपाल कौन है, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? अरे मैं तो आंसर ही बता दिया। तो then the right answer is Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh को ये देखो संजय दत्त के साथ कौन बैठे हैं? हिमंत बिस्वा शर्मा बैठे हैं, ये बैठे हैं वो, अरे इनका नाम क्या है यार, ये, ये हिमंत बिस्वा शर्मा बोल रहा हूं मैं। अरुणाचल प्रदेश के ये कौन है, कौन है ये मुख्यमंत्री, इनका नाम क्या है बताओ फटाफट, जल्दी जल्दी बताओ। हाँ अरुणाचल प्रदेश राइट आंसर है। ये मुख्यमंत्री कौन है यार इसके? नहीं, नहीं पता मुख्यमंत्री।
अरे अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हो गए बीडी मिश्रा, ये मुख्यमंत्री हैं भाई, Pema Khandu, very very good, correct. आगे चलते हैं। वर्ल्ड एड्स डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? Acquired immune deficiency syndrome, HIV virus की वजह से होता है। प्रतिवर्ष ये एक दिसंबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को। परमानेंट खांडू। <laughs> क्या है यार तुम लोग, हैं? कह रहा परमानेंट खांडू। एक दिसंबर is the right answer. और इसका थीम इस बार याद रखिएगा, एड्स खत्म करो महामारी खत्म करो, एड्स खत्म करो महामारी खत्म करो, एड्स खत्म करो महामारी खत्म करो। हाल ही में विश्व का सबसे नया गणराज्य कौन सा बना है? एक नया देश मिला हमें 2021 में, नया देश मतलब अभी भी नए देश मिल रहे हैं। ये राइट आंसर है बारबाडोस। इसने महारानी के शासन को कहा अलविदा और खुद के शासन को कहा आजा। तो Barbados is the right answer. Barbados की राजधानी बता दो, इसी बात पे बारबाडोस की राजधानी बता दो, है ना। और यहाँ की जो हेड बनी है वो है डैम सेंड्रा प्रोनला मेंशन। उनकी जो प्रेसिडेंट बनी है देश की पहली महिला राष्ट्रपति या पहली राष्ट्रपति डैम सेंड्रा प्रोनेला मेंशन है। 400 वर्ष बाद विश्व का सबसे नया गणराज्य बना है और उन्नीस सौ छियासठ में इन्होंने अपनी स्वतंत्रता प्राप्त कर ली थी। बारबाडोस की राजधानी है ब्रिज टाउन। बारबाडोस की राजधानी क्या है? Bridge town. और ये आपको किनारे कैरिबियन कंट्रीज में मिलेगा, साउथ अमेरिका और यूएसए के बीच में, साउथ अमेरिका और यूएसए के बीच में। आहा, नाकामयाब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल लेते हैं और कामयाब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं। दुख ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थक जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। ठीक है, ठीक है, ओके, थैंक यू. चलो किसी ना किसी बहाने मिला तो मैं। लंदन की इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन है? अगर आप यहाँ पे रहने जाएंगे तो खाना भी महंगा, रहना भी महंगा और तो और घूमना भी महंगा। तो ये है विश्व का सबसे अमीर, सबसे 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 महंगा शहर, ये है तेल अवीव। ये कहां पर है? ये इजराइल में है। क्या इजराइल आपने अंदाजा लगाया था? ठीक है सर, आप मुन्ना भैया का एसेंट भी पकड़ लिया। नहीं, मैं कानपुर का हूं, उसने मेरा एसेंट पकड़ा है, उसने कानपुर वालों का एसेंट पकड़ा है, अबे अबे तबे वाला। तो विश्व भर में महंगाई की लगातार बढ़ रही है और इस सूची में इजराइल का शहर तेल अवीव टॉप पर रहा है, जबकि अगर हम बात करें तो तेल अवीव के बाद पेरिस और सिंगापुर एक साथ हैं, ज्यूरिख तीसरे नंबर पर है, हांगकांग चौथे नंबर पर है और ये सबसे सस्ते देशों की सूची है। भारत का अहमदाबाद विश्व के सबसे सस्ते देशों में सातवें नंबर पर है। तो ये भी पूछा जा सकता है, सस्ते देशों में भारत का अहमदाबाद जो सातवें नंबर पर है, सबसे सस्ता जो है वो लुसाका है, जाम्बिया। ठीक है, तुम ये गॉर्जियस कहना नहीं छोड़ोगे, मत कहा करो। चलिए देखिए, अगर मैं बार बार आपके कमेंट लूंगा तो फिर मैं पढ़ा नहीं पाऊंगा, इसलिए मैं कमेंट कम लूंगा। अब थोड़ा शेयर करते रहो वीडियो को।
कौन सा शहर रोपवे सेवा शुरू करने वाला पहला भारतीय शहर बना है? फटाफट करिए। कौन सा शहर रोपवे सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला शहर बना है? ये दुनिया का पहला शहर नहीं है, दुनिया में ये तीसरा शहर है और भारत का ये पहला शहर है, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। भारत का पहला शहर कौन सा है? भारत का पहला शहर है वाराणसी। वाराणसी, राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाराणसी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाराणसी। वाराणसी जो है ये यहाँ पर आप रोपवे के जरिए आप सार्वजनिक सेवा ले मतलब यूज कर पाएंगे। इससे पहले जो था ये डी, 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 हाँ लापाज, लापाज और मैक्सिको सिटी के बाद ये काशी में स्टेशन बनेंगे। मतलब लापाज और मैक्सिको सिटी के बाद ये तीसरा ऐसा शहर है विश्व का जहां पर इस तरह के आपको चीजें मिलेंगी। आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य देश का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया है? सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार देश का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब गुजरात है। कभी महाराष्ट्र हुआ करता था, महाराष्ट्र को विस्थापित कर दिया है और गुजरात ने महाराष्ट्र को विस्थापित किया है। राजस्थान और तेलंगाना सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्यों में थे, जो पहले से ही शीर्ष दस में थे। और महाराष्ट्र देश के सबसे बड़े सर्विस सेंटर के रूप में उभरा है, यानी कि सर्विस सेंटर के रूप में सबसे ज्यादा कौन है? महाराष्ट्र। यार आप लोग थोड़ा सा पीछे चल रहे हो, है ना, आप लोग थोड़ा टाइम पर आ जाओ क्योंकि मैं ज़्यादा आगे पढ़ा ले जा रहा हूँ, आपके कमेंट बहुत लेट आ रहे हैं। तो सभी लोग अपने वीडियो को चाहे तो फास्ट फॉरवर्ड मोड में कर ले या फिर आप बार वापस जाइए और वापस से आइए, ठीक है। बहुत बढ़िया यार, आज कम से कम 200 का टारगेट है अपन। राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज नई दिल्ली का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? National defence college New Delhi कौन बनाए गए हैं? हेड कौन बनाए गए हैं? बताएं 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 कौन बनाए गए हैं? Right answer is Manoj Kumar Mago. सही उत्तर क्या है? मनोज कुमार मागो। मनोज कुमार मागो जो हैं वो नई दिल्ली रक्षा कॉलेज के कमांडेंट के रूप में, चौंतीसवें कमांडेंट के रूप में उन्होंने पदभार ग्रहण किया है। ये कहां पर है? राष्ट्रीय रक्षा college, national defence college, New Delhi में। ये भी पूछा जाता था। सीधे सीधे बस इस बार अभी ये क्या डायरेक्ट हिट करेंगे, जो क्वेश्चन है उसी को हिट करेंगे। डिटेल हम लोग daily current affairs में बहुत करते हैं। कौन सा शब्द कॉलिन्स डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर बना है इस बार? कॉलिन्स डिक्शनरी का। मजा आ रहा है ना थोड़ा, अगर मैं ज्यादा डिटेल करूंगा तो आप भी बोर होने लगोगे, आपको लगेगा यार बार बार वही चीजें आ रही हैं। एनएफटी, एनएफटी का फुल फॉर्म है non fungible tokens. Non fungible token ये कॉलिन्स का है। किसका है? कॉलिन्स का, याद रखिएगा। कॉलिन्स ने नॉट नॉन फंजिबल टोकन्स को वर्ड ऑफ द ईयर बनाया है, क्योंकि इसने देखा कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में इसका काफी यूज हो रहा था एनएफटी का। ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो वो होता है ना, आ, वो आपका क्रिप्टो करेंसी वाला, उसके लिए है इसे, ठीक है।
निम्न में से कौन सा देश जी ट्वेंटी ट्रॉयका का सदस्य है? ट्रॉयका में पिछले बार जिसने मेजबानी की होती है वो, जो इस बार मेजबानी करेंगे वो, और जो भविष्य में मेजबानी करेंगे उसको। तो यहां पर देखा जाए तो इटली ने 2021 में जी ट्वेंटी देशों की सभी बैठकों की मेजबानी की, इंडोनेशिया ने कहा 2022 की हम करेंगे, और इंडिया को फिर 2023 का मेजबानी मिला। तो ये तीनों ही देश जो हैं वो वर्तमान समय में जी ट्वेंटी के ट्रॉयका में है। ट्रॉयका का मतलब तीन तीन घोड़ों वाला रथ होता है। तो तीन जो पहला कर चुका है वो, जो इस साल करेगा वो, और जो तीसरे साल क्या मेजबानी है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. इसको याद रखिएगा, इटली ने 2021 में की, इंडोनेशिया 2022 में कर लेगा, हम 2023 में कर लेंगे, सब मिल बांट के कर लेंगे, है ना। तो जी ट्वेंटी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Women of the year, world athletics ने वीमेन ऑफ द ईयर के पुरस्कार से किसे नवाजा है? ये तस्वीर देख पा रहे हैं हम, पहचानेंगे इन्हें कौन है। अच्छा, कई लोगों को कंफ्यूजन होता है कि women of the year world athletics ने अभी घोषणा की है, तो अंजू बाबी जॉर्ज, देखो कुछ और मत सोचो, सारे क्वेश्चन अभी आ ही जाएंगे आपके पास, सा, सारे क्वेश्चन मैं आपको कराई दूंगा। तो अंजू बाबी जॉर्ज जो हैं उनको अभी हाल ही में वर्ल्ड एथलेटिक्स ने वीमेन ऑफ द ईयर के अवार्ड से नवाजा है। अंजू बाबी जॉर्ज को कई लोग दौड़ से संबंधित मानते हैं, ध्यान रखिएगा ये लंबी कूद से संबंधित है, सॉरी हाई जंप से संबंधित है। इनका संबंध किससे है? हाई जंप से, ठीक है। तो वर्ल्ड एथलेटिक्स ने अंजू बॉबी जॉर्ज को वीमेन ऑफ द ईयर घोषित किया है। लॉन्ग जंप है, सॉरी कंफ्यूजन मुझे भी हुआ, लॉन्ग जंप में कांस्य पदक अपने नाम किया था 2003 में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में। फिलहाल 2003 में इन्होंने अर्जुन पुरस्कार जीता था, 2004 में राजीव गांधी खेल रत्न से भी सम्मानित किया गया। इसके अलावा world athletics of the year ने इस बार athlete of the year for men category दिया है कार्स्टन वारहोम को। किसको दिया है? कार्स्टन वारहोम को। कहां से हैं ये? नॉर्वे से हैं। इसके अलावा वीमेन यानी कि female athlete of the year Elaine Thompson Herah, Elaine Thompson Herah, Elaine Thompson Herah कहां से हैं? एलेन थॉम्पसन हेरा जमैका से हैं। एलेन थॉम्पसन हेरा क्या है से हैं? जमाइका से हैं, ठीक है। इसको लॉन्ग जंप याद रखिएगा, कंफ्यूजन हो जाता है अंजू बाबी जॉर्ज को लेकर के, ठीक है। तो एलेन थॉम्पसन हेरा का नाम याद रखिएगा। आगे, cooking to save your life नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Cooking to save your life नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? जिन्होंने लाइक नहीं किया है वीडियो को वो लाइक करते हुए चलेंगे और थोड़ा सा शेयर वेयर करते चलेंगे। अभी बहुत कम लोग देख रहे हो, मजा नहीं आ रहा, बुला के लाओ सबको पकड़ करके। Cooking to save your life पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ठीक है, तो ये है 2019 के आपके अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत बनर्जी। अच्छा ये बताना 2021 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? 2021 के लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि जोशुआ अंग्रेज ने, यानी कि जोशुआ एंग्रिस्ट ने गुड्डी की अम्मा यानी कि गुइडो इम्बेंस का डेबिट कार्ड चुरा लिया, डेबिट कार्ड।
जोशुआ अंग्रेज ने गुड्डी की अम्मा का डेबिट कार्ड चुरा लिया। जोशुआ अंग्रेज यानी Angrist, good Guido Imbens and debit card, इनको 2021 का अर्थशास्त्र का नोबल मिला है, याद रखना, इनको 2021 का अर्थशास्त्र का नोबल मिला है, ठीक है। तो अब भारतीय मूल के अमेरिकी अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत बनर्जी ने cooking to save your life नामक पुस्तक लिखी है। आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर किसे बनाया गया? यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में दूसरे नंबर की पोजीशन है। यह अभी हाल ही में किसको हासिल हुई? हाँ जी, इकोनॉमिक्स ही तो बोला मैंने, क्या नोबल पीस बोल दिया क्या? इकोनॉमिक्स ही तो बोल रहा हूं मैं। किसको मिला है? हाँ जी, इकोनॉमिक्स में मिला, तो मैं कुछ और बोल गया क्या? क्या केमिस्ट्री बोल गया क्या मैं? हुँ? बड़ा मुश्किल होता है, एक तरफ तुम्हारे कमेंट चल रहे होते हैं, एक तरफ कंटेंट दिमाग में चल रहा होता है। राइट आंसर है ये गीता गोपीनाथ। गीता गोपीनाथ जो हैं वो आईएमएफ में रिटायर होने वाली थी। आईएमएफ वालों ने कहा कहाँ जा रही हो, यहीं रहो, प्रमोशन देते हैं तुमको, दे दिया प्रमोशन। तो गीता गोपीनाथ जो है उन्हें प्रमोट कर फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। अभी तक वो चीफ इकोनॉमिस्ट के पद पर काम कर रही थी। आईएमएफ का मुख्यालय आपका वाशिंगटन डीसी में है। वर्तमान समय में क्रिस्टलिना जॉर्जीवा जो कि बुल्गारिया से बिलोंग करती हैं, उनका वहां पे हेड है, वो प्रेसिडेंट के तौर पर काम कर रही हैं। गीता गीता गोपीनाथ जो हैं वह the first female chief economist थी, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में आपके आईएमएफ में पहली मुख्य महिला अर्थशास्त्री थी, ठीक है। आगे, हाल ही में अब्दुल्ला हमदोक को एक बार फिर से किस देश का प्रधानमंत्री बनाया गया है? करते जाइए, करते जाइए, फटाफट आंसर करें। दीपक आंसर करो, ये मोटिवेशन कोट मत भेजो, आंसर करो, इससे तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा। इस आप क्लास में भी बने भी रहेंगे लेकिन उससे कोई फायदा नहीं होगा, है ना। आप मोटिवेशन कोट मत भेजें, आप पढ़ाई करें, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी और मेरे लिए भी, ठीक है, ठीक है। आप कमेंट आंसर करो, Sudan is the right answer, उससे आपको फायदा होगा। मोटिवेशन कोट लिखने से कोई फायदा नहीं होगा। मैं आपका नाम ले भी चुका हूँ, तो अब कोई ऐसा नहीं है कि मैं कोई बहुत बड़ा वो हूँ, नो, बहुत बड़ा मंच है जिससे आप अपना नाम लेना चाह रहे हैं, तो इससे कोई फायदा नहीं होगा आपको। सूडान के सैन्य अधिकारियों और नेताओं के बीच प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक को एक बार फिर से प्रधानमंत्री बना लिया गया है, क्योंकि वहां पर सेना ने शासन कर लिया था तो उनको हटा दिया था, नजरबंद कर दिया था। हाल ही में भारत के पर्यटन विकास निगम यानी कि इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का अध्यक्ष किसे बनाया गया? हाँ, सूडान की कैपिटल खार्तूम है। Rekha Sharma inter Indian women commission, राष्ट्रीय महिला आयोग। Sambit Patra is the right answer. Kamlesh Kumar Pant NAPPA, NAPPA का मतलब समझते हैं, national pharmaceutical pricing authority. Abhay Kumar Singh को याद रखिएगा, ये यार ये याद रखना, ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं ये अभय कुमार सिंह, जरूर याद रखिए, इसमें तो मतलब आईटीडीसी से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आपका नया बना है ना ministry of cooperation, ministry of cooperation, उसके हेड बनाए गए, उसके ज्वाइंट सेक्रेटरी बनाए गए। सहकारिता मंत्रालय के सचिव कौन बनाए गए? डॉक्टर अभय कुमार सिंह, ये याद रखना। हा?
Sambit Patra is the right answer. Sambit Patra जो है वो भारत पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष हैं। इससे पहले पात्रा जी जो है वो ओएनजीसी के स्वतंत्र निदेशक के रूप में भी कार्यभार संभाल चुके हैं। चक्रवात जवाद आया अभी 5 दिसंबर 2021 को, है ना, आंध्र प्रदेश के तटों से टकराया। इसका नामकरण किस देश ने किया था? इसका नामकरण किस देश ने किया था? चक्रवात जवाद का नाम नामकरण किस देश ने किया था? या very good, right answer is Saudi Arabia. और अब जो आएगा उसका नामकरण कौन करेगा? अब जो आएगा, जैसे जवाद आ चुका है तो अब आएगा आसानी। अब जो भी आएगा हिंद महासागर या अरब सागर में, वो आपका श्रीलंका उसको नामकरण देगा। उसका नाम क्या होगा? आसानी। उसका नाम क्या होगा? आसानी। तो अब अगला नंबर श्रीलंका का है। इससे पहले शाहीन आया था, तो शाहीन जो नाम था वो कतर ने दिया था। शाहीन नाम किसने दिया था? कतर ने दिया था, याद रखिएगा। गुलाब पाकिस्तान ने दिया था, गुलाब जो है वो पाकिस्तान ने दिया था। तो अब जो आएगा वो श्रीलंका का होगा आसानी। भारतीय नौसेना दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बिल्कुल एक से डेढ़ घंटे चलेगा। भारतीय नौसेना दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आप थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे हम लोग और थोड़ा स्पीड बढ़ा देंगे इसकी। तो भारतीय नौसेना दिवस याद रखिएगा हर साल 4 दिसंबर को मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन ऑपरेशन ट्राइडेंट हुआ था। ऑपरेशन ट्राइडेंट का मतलब समझते हैं, इसमें भारतीय नौसेना ने क्या किया था ना, पाकिस्तान सेना के छक्के छुड़ा दिए थे, उनके पूरे जो निस्ते नाबूद थे। इसको ट्राइडेंट नाम क्यों दिया गया था? क्योंकि भारत के तीन जहाज, ट्राइडेंट नाम इसलिए दिया गया था क्योंकि नीरगढ़, निपट, नीरगढ़, निपट और वीर, ये भारत की तीन बोट थी जिन्होंने पाकिस्तान के छक्के छुड़ा दिए थे। ये त्रिशूल की तरह काम किए थे। ट्राइडेंट का मतलब होता है त्रिशूल। वर्तमान समय में आपके चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है? वर्तमान समय में आपके चीफ ऑफ नेवल स्टाफ बनाए गए हैं आर हरि कुमार। भाई करमवीर सिंह चले गए हैं, याद रखना, बदल देना उनको। कौन है? आर हरि कुमार, ठीक है। आर्मी डे 15 जनवरी और एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर, सही है, एकदम करेक्ट है। तो 1971 में भाई उसके बाद ही बांग्लादेश बना था। फिर वर्ल्ड सॉइल डे, विश्व मृदा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व मृदा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? वर्ल्ड सॉइल डे, बहुत अच्छे। वर्ल्ड सॉइल डे प्रतिवर्ष 5 दिसंबर को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम जो रहेगी वो रहेगी कि आपकी जो थीम है, यहां कहीं नहीं लिखी, यही है, यही लिखी है, देखिए, halt soil salinisation boost soil productivity, यानी कि मिट्टी की लवणता को रोकिए और उसकी उत्पादकता को बढ़ाइए। वर्ल्ड सॉइल डे 5 दिसंबर यूएन द्वारा समर्थित है। एक चीज याद रखिएगा, King Bhumibol award soil day award जो था वो Indian Council of Agriculture Research ICAR को मिला था। भूमिबोल जो है वो थाईलैंड के राजा द्वारा दिया जाता है, थाईलैंड के राजा रहे भूमिबोल, तो थाईलैंड द्वारा ये सम्मान दिया जाता है। पिछली बार आईसीएआर को ये दिया गया था।
BWF player of the year किसे चुना गया है? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने प्लेयर ऑफ द ईयर किसे चुना है? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने प्लेयर ऑफ द चुना है विक्टर एक्सेल्सन ताई टू इंग को। विक्टर एक्सेल्सन एक्सेल्सन सॉरी डेनमार्क के हैं और ताई टू युंग जो हैं वो, अच्छा बीडब्ल्यूएफ का मुख्यालय कहां पर है? बीडब्ल्यूएफ का मुख्यालय कुआलालंपुर में है, मलेशिया। इसका मुख्यालय कहां पर है? कुआलालंपुर में है बीडब्ल्यू। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक को female of player of the year चुना है और एक को male player of the year चुना है, तो राइट आंसर होगा ए एंड बी बोथ। तो फिलहाल विक्टर एक्सेल्सन और ताई टू युंग को क्रमशः बीडब्ल्यूएफ पुरुष और महिला खिताबों से सम्मानित किया गया है। चार दिसंबर को भारत के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में एक पारी में सभी दस विकेट लेकर किसने इतिहास रच दिया? कौन ऐसा खिलाड़ी था एक ही पारी में दस विकेट ले लिया, अनिल कुंबले का रिकॉर्ड तोड़ दिया? Right answer is Jim Laker और अनिल कुंबले के बाद तीसरे नंबर पर यह कारनामा करने वाले थे एजाज पटेल। एजाज पटेल किस देश से हैं? एजाज पटेल न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते हैं। किस देश की तरफ से खेलते हैं? न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते हैं। बाएं हाथ के स्पिनर हैं। चार दिसंबर को भारत के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में एक पारी में सभी दस विकेट लेकर इन्होंने ये कारनामा कर दिया था और ऐसा करने वाले वो जिम लेकर और अनिल कुंबले के बाद उपलब्धि हासिल करने वाले तीसरे गेंदबाज हैं। ठीक है, न्यूजीलैंड का याद रखिएगा। अगला, केंद्र सरकार के अनुसार भारत में कब तक नौ परमाणु रिएक्टर हो जाएंगे? केंद्र सरकार के अनुसार भारत में कब तक आपके नौ परमाणु रिएक्टर हो जाएंगे? राइट आंसर इज 2024। थोड़ा पास का आंकड़ा है, याद रखिएगा। 2024 तक हम लोग नौ परमाणु रिएक्टर हमारे पास होंगे। ऐसी योजना जो है वो भारत में बताई जा रही है कि 2024 तक भारत में नौ परमाणु रिएक्टर और 12 नए अतिरिक्त रिएक्टर होंगे। इसके लिए हमने फ्रांस के साथ थोड़ा समझौता भी किया है। 2024 याद रखिएगा, नौ परमाणु रिएक्टर काम कर रहे होंगे। भारत में वर्तमान समय में सबसे बड़ा परमाणु रिएक्टर जो है वो कुंडलकुलम तमिलनाडु में है। भारत और किस देश के बीच 14 दिवसीय संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्वेरिन का आयोजन किया गया? भारत और किस देश के बीच में एक्वेरिन का आयोजन किया गया? अभी इन लोगों ने जहां पे भी ये मैं बात करेंगे हम लोग इस देश की, right right answer is Maldives. Bharat और मालदीव के बीच में एक्वेरिन का आयोजन हुआ। मालदीव में जो भाषा बोली जाती है वो दिवेही लैंग्वेज बोली जाती है। कौन सी लैंग्वेज वहां पे बोली जाती है? दिवेही। दिवेही जो है ये आपके लक्षद्वीप में भी बोली जाती है, इसको याद रखिएगा। मालदीव और भारत के बीच में एक्वेरिन का आयोजन हुआ था, चौदह दिवसीय युद्ध अभ्यास था, तो ग्यारहवां संस्करण इसका आयोजित हुआ था।
मालदीव में आयोजित हुआ। आयोजित कहाँ हुआ था? मालदीव में ही हुआ था और ग्यारहवां संस्करण था। ठीक है, अगला, जीआरसी द्वारा भारत का पहला सर्वेक्षण पोत कौन सा लॉन्च किया गया? सर्वेक्षण का मतलब हाइड्रोग्राफिक सर्वे पोत, ये समुद्र में जाएगा, वहां पर खोजबीन करेगा, मिनरल्स वगैरह खोजेगा। तो इसका नाम क्या है? इंडिया आउट कैंपेन अभी शुरू किया था इन लोगों ने। यहाँ पे कुछ लोग हैं जो राजनीति हवा दे रहे हैं, हम ही से ले रहे हैं, हम ही को आंखें दिखा रहे हैं। मालदीव के ही अब्दुल्ला शाहिद हैं। कौन है अब्दुल्ला शाहिद? अब्दुल्ला शाहिद वही हैं जिनको अभी हाल ही में यूएनजीए यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा में छिहत्तरवीं महासभा में अध्यक्ष चुना गया और भारत के दम पे ही चुने गए हैं वो। राइट आंसर इज संध्याक। संध्याक जो है ये पहले भी हमारे पास एक हाइड्रोग्राफिक पोत हुआ करता था, लेकिन बाद में वो रिटायर हो गया था, तो उसकी जगह एक नया संध्याक जो है वो अभी हाल ही में लॉन्च किया गया। Sandhayak is the right answer. ये ध्यान रखिएगा, ये ये आपका हाइड्रोग्राफिक पोत है, मतलब ये आपका खोजबीन करने वाला पोत है। अभी हाल ही में एफआईएच ओडिशा हॉकी जूनियर पुरुष जूनियर विश्व कप किसने जीत लिया? ये टीम की जर्सी से समझ पाएंगे कौन से। Right answer is Argentina. Argentina ने जर्मनी को हरा दिया। ये कहां पर हो रहा था? ये उड़ीसा के कलिंग स्टेडियम में खेला जा रहा था। उड़ीसा के कलिंग स्टेडियम में अर्जेंटीना ने आपका छह बार के चैंपियन जर्मनी को हराकर ये मैच जीता। मिस ट्रांस ग्लोबल यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता है? आप सिर्फ और सिर्फ आंसर करते जाइए, आप सिर्फ और सिर्फ पूरा मत लिखें, आप जो भी लिख रहे हैं बस उसी का आंसर करते जाइए और वीडियो को लाइक करते जाइए, है ना, उसी में काम हो जाएगा, आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, है ना। शेयर करते रहेंगे भाई। हाल ही में मिस ट्रांस ग्लोबल यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो right answer is Shruti Sithara. Shruti Sitara, कहाँ जा रहे हो भाई? जाओ नहीं कहीं, यहीं पे बने रहो। मैं पढ़ाने पे मस्त हो जाता हूँ तो तुम लोग भाग जाते हो, बातें करता हूँ तो तुम लोग बने रहते हो, ये गलत बात है। श्रुति सितारा को भारत की सबसे खूबसूरत ट्रांसजेंडर माना जाता है। 2018 में उन्होंने मिस इंडिया ट्रांसजेंडर का खिताब भी जीता था और मिस ट्रांस ग्लोबल यूनिवर्स का खिताब श्रुति सितारा ने जीता है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2021 से किस शब्द को घोषित किया? कैम्ब्रिज का बताना आपको, कैम्ब्रिज ने किसको घोषित किया? राइट आंसर इज परसेवरेंस. भाई एनएफटी तो कॉलिंस ने कर दिया, वैक्सीन जो था ये मरियम वेबस्टर ने किया। मरियम वेबस्टर की भी एक वो आती है डिक्शनरी, उन्होंने मरियम वेबस्टर, तो उन्होंने वैक्सीन को घोषित किया। Right answer is Perseverance. Perseverance जो था वो नासा का रोवर भी था, नासा का मंगल मिशन था, मार्स मिशन जो था परसेवरेंस था, है ना। हाल ही में आंध्र प्रदेश के किस पूर्व मुख्यमंत्री का नवासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? कौन है जीती रोसैया, कल्याण सिंह, दिलीप वेंगसरकर या वीरभद्र सिंह? जोरदार तरीके से शेयर करिए।
पूरा करंट ईयर का current affairs का पीडीएफ मिलेगा। अभी थोड़े दिन पहले तो कराया, जनवरी टू अक्टूबर, नवंबर दिसंबर इधर हुआ जा रहा है, जनवरी टू अक्टूबर अभी थोड़े दिन पहले कराया। तो राइट आंसर is Konijeti Rosaiah. Konijeti Rosaiah जो हैं वो तमिलनाडु के पूर्व राज्यपाल और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे, ये भी आपका यूएन द्वारा समर्थित है और आईसीएओ द्वारा मनाया जाता है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय कहां पर है? इसका मुख्यालय मॉन्ट्रियल कनाडा में है। इसका मुख्यालय कहां पर है? मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका मुख्यालय है, ये याद रखिएगा। और ये कब मनाया गया सिविल एविएशन डे? 7 दिसंबर को। नागरिक उड्डयन जी सर आप सुनते नहीं हो, बोलते कहाँ हो? मैं सुन नहीं सकता, आपके कमेंट देख सकता हूँ, सुन तो नहीं सकता, लॉजिकली नहीं सुन सकता हूँ। इतने सारे कमेंट आते हैं कि आप देख नहीं देख ही रहो। राइट आंसर is 7 दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस हर वर्ष 7 दिसंबर को मनाया जाता है और ये अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठनों के महत्व के बारे में जागरूकता पहली बार उन्नीस सौ चौरानवे में मनाया गया था। थीम याद रखने की जरूरत नहीं, केवल इतना याद रखें कब मनाया जाता है। नासा द्वारा चंद्रमा और मंगल मिशन के लिए भारतीय मूल के किस व्यक्ति को चुना गया? और अगर ये चंद्रमा पर कदम रख दिए ना भाई साहब, तो पहले भारतीय होंगे जिन्होंने चंद्रमा पर कदम रखा होगा। उनका नाम क्या है? उनका नाम है अनिल मेनन। सही उत्तर क्या हो जाएगा? अनिल मेनन। शेयर करते रहो भाई दोस्तों, बीच बीच में करते रहो, है ना, बड़ा। तो चांद पर चमकेगा भारत, अब तक किसी भारतीय ने चंद्रमा पर कदम नहीं रखा है। अनिल मेनन सफल होते हैं तो ऐसा करने वाले पहले भारतवंशी होंगे। सबसे पहले भारतीय जो अंतरिक्ष में गए 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा, कल्पना चावला 19 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में पहली भारतवंशी थी। इसके अलावा सिरसा बांदला का नाम याद रखिएगा। सिरसा बांदला जो है तीसरी भारतीय मूल की महिला हैं जो अभी हाल ही में अंतरिक्ष में होके आई। चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 की डेट याद रखिए। चंद्रयान 2 22 जुलाई 2019, चंद्रयान 1 22 अक्टूबर 2008 से लेकर 28 अगस्त 2009 तक काम करता रहा। इसका वजन भी एक बार पूछ लिया गया था, तो इसका वजन 1380 किलो था, है ना, जबकि चंद्रयान 2 का जो वजन था वो आपका था 3850 किलो। चंद्रयान 2 का वजन जो था वो था 3850 किलो, ठीक है। तो इनके वजन जरूर याद रखिएगा, है ना। और जब चंद्रयान 1 गया था तब जी माधवन नायर जो थे वो आपके हेड थे इसरो के, और जब ये चंद्रयान 2 गया है तो के सिवान है, के सिवान, ठीक है। निम्न में से किसे सिप्रियन फोयस अवार्ड के लिए चुना गया? सिप्रियन फोयस अवार्ड जो है वो पहली बार दिया जा रहा था और इसके लिए निखिल श्रीवास्तव, उनके साथ ही एडम मार्कस और डेनियल स्पीलबर्ग के साथ चुना गया है। तो पहला सिप्रियन फोयस अवार्ड जो है ये ऑपरेटर थ्योरी के लिए दिया गया था और ये पहली बार किसको मिला? निखिल श्रीवास्तव को मिला। निखिल श्रीवास्तव जाने माने गणितज्ञ हैं। अभी इन्हें पिछले साल माइकल एंड सीला हेल्ड पुरस्कार भी मिला था। इन्हें क्या मिला था? माइकल एंड सीला हेल्ड पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। और ये इन्हें कार्डिंगर कार्डिंगर समस्या को सॉल्व करने के लिए दिया गया था। कार्डिंगर सिंगर समस्या, कार्डिशन सिंगर समस्या को सॉल्व करने के लिए दिया गया था। कार्डिशन सिंगर समस्या को सॉल्व करने के लिए दिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक, गौतम चिंतामणि द्वारा लिखित पुस्तक the Midway Battle Modi's roller coaster second term का विमोचन किसने किया? गौतम चिंतामणि ने अभी हाल ही में एक पुस्तक लिखी नरेंद्र मोदी जी के ऊपर, द मिडवे बैटल, और इस पुस्तक का विमोचन किसने किया था? वेंकैया नायडू जी ने किया था। इस पुस्तक का विमोचन किसने किया? हमारे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने। पुस्तक का नाम है मिडवे बैटल, लिखी किसने थी? गौतम चिंतामणि ने। Gautam Chintamani. Federation of Indian Chamber of Commerce Industry का नया अध्यक्ष किसे नामित किया गया है? इनको पहचानते हैं, ये हैं आपके संजीव मेहता। तो फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? फिक्की के नए प्रेसिडेंट बने हैं संजीव मेहता, उदय शंकर का स्थान लिया है। और Federation of Indian Chambers of Commerce में इनकी स्थापना हुई। ये इसकी स्थापना 1927 में यानी 1927 में महात्मा गांधी के प्रयासों से हुई थी। सीईओ वर्तमान समय में संगीता रेड्डी हैं, जबकि जो आपके प्रेसिडेंट हैं वो संजीव मेहता हो गए। संजीव मेहता कौन है? संजीव मेहता हिंदुस्तान यूनिलीवर, कोलगेट मंजन करते हो, उसी कंपनी का है। के संजीव मेहता को फिक्की का अध्यक्ष बनाया गया है। सात दिसंबर 2021 को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स गोरखपुर का उद्घाटन किसने किया? एक बार और जबरदस्त तरीके से शेयर कराओ, लाइक तो काफी हो गए, अगर इतने सारे लोग लाइव रहते तो काफी मजा आ जाता। एम्स का उद्घाटन भाई नरेंद्र मोदी जी करके आए गोरखपुर में, और कौन करेगा? भारत की पहली मनोचिकित्सक जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, भारत की पहली मनोचिकित्सक, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है। भारत की पहली मनोचिकित्सक के रूप में जाना जाता है डॉक्टर शारदा मेनन को। किनको जाना जाता है? डॉक्टर शारदा मेनन को। इनका अभी हाल ही में निधन हो गया था। अब की बार 200 पार करते रहो भाई। भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक, मानसिक स्वास्थ्य संस्थान के सबसे लंबे तक सेवा देने वाली पद्म भूषण से सम्मानित डॉक्टर मम्बिल कातिल शारदा मेनन का भी हाल ही में निधन हो गया। वे कर्नाटक की रहने वाली थी। सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसने जीता है? सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार, मैं छप्पनवां नहीं पूछ रहा हूं, पचपनवां आपके अकितम अच्युतन नंबूदरी मलयालम के लेखक, छप्पनवां भी दिया गया और सत्तावनवां भी एक साथ दे दिया गया, तो दो लोगों को ये अवार्ड दिए गए हैं। आपको बताना है सत्तावनवां किसको दिया गया। सत्तावनवां जो है वो दामोदर मौजेदेव को दिया गया है, 57। ये आपके कोंकणी के लेखक हैं। कोंकणी कहाँ पे बोली जाती है? गोवा में आपको मिल जाएगी। नीलमणि फूकन जो है इनको छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया, ठीक है, हाँ जी।
अब यहाँ पर काफ़ी सारी जानकारी आपको ज्ञानपीठ पुरस्कार से रखनी चाहिए। जैसे आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे पहला जो ज्ञानपीठ पुरस्कार था वो किसको मिला था। सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार मतलब ये आपका 1965 में एक लाख रुपए की पुरस्कार राशि से प्रारंभ हुआ था। और सबसे पहले हिंदी में जो आठ लाख रुपए का पुरस्कार मिला था वो कुंवर नारायण को मिला था। और सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जो मिला था वो किसको मिला था? जी शंकर कुरूप को। सबसे पहले किसको मिला था? जी शंकर कुरूप को ये प्रदान किया गया था। सबसे पहला हिंदी का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार था वो आपका 1968 में सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था। ज्ञानपीठ पुरस्कार पे इसलिए रुका क्योंकि इसको लेकर के यूपीएसआई ने बहुत क्वेश्चन पूछा, उनको किस कृति के लिए मिला था? चिदम्बरा के लिए। तो अब ये किसी एक कृति के लिए नहीं मिलता है, अब ये सबके लिए मिलता है। इसके बाद 1972 में हमारे रामधारी जी को मिला था, रामधारी सिंह दिनकर जी को मिला था उर्वशी के लिए। किसके लिए मिला था? उर्वशी के लिए। ठीक है, इसको थोड़ा सा याद रखेंगे क्योंकि ये डेटा जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा सकता है। अब तक सर्वाधिक बार ये हिंदी और कन्नड़ भाषा में दिया गया है, सात सात बार ये पुरस्कार हिंदी और कन्नड़ भाषा वाले पा चुके हैं। हाल ही में वर्ल्ड एलपीजी एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? हाल ही में वर्ल्ड नहीं, ज्ञानपीठ पुरस्कार तो बेहद इंपॉर्टेंट रहता है यार, ये किसी में भी पूछा जा सकता है। हाल ही में वर्ल्ड एलपीजी एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो यह है श्रीकांत माधव वैद्य, ये आईओसीएल से बिलोंग करते हैं, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के निदेशक हैं। मैड्रिड में आयोजित डेविस कप टूर्नामेंट किसने जीता? डेविस कप टूर्नामेंट जो है दोस्तों, ये 18 टीमों के बीच में खेला जाने वाला टेनिस के सबसे बड़े टूर्नामेंटों में से एक है और इस बार ये रसिया ने जीता। रसिया ने अपनी टीम के साथ नहीं खेला था, मतलब रसिया अपनी टीम के नाम से नहीं खेल रहे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने क्रोएशिया को हरा करके ये टूर्नामेंट जीता है। डेविस कप को रूसी टेनिस महासंघ ने जीता। मैड्रिड में डेविस कप फाइनल में क्रोएशिया को हरा दिया था। किसको हराया था? क्रोएशिया को। कितनी टीमें खेलती हैं इसमें? 18 टीमें खेलती हैं, इसको याद रखना। कौन सा देश अरब देशों के लिए नंबर एक खाद्य आपूर्तिकर्ता बन गया? अभी तक ब्राजील नंबर एक पे चलता था, लेकिन इस बार हमने ये बाजी मार ली। इंडिया जो है वो नंबर एक खाद्य आपूर्तिकर्ता देश बन गया है। अरब देशों को फूड एक्सपोर्ट के मामले में 2020 में भारत पहले पायदान पर पहुंच गया है और 15 साल में पहली बार ऐसा हुआ है जब भारत ने इस मामले में ब्राजील को पीछे छोड़ दिया है। कौन सा देश मजे करने वाला है? अभी मुझे लग रहा है हमारे भारत में भी होने वाला है साढ़े चार दिन का काम, दो दिन छुट्टी रहेगी एकदम, साढ़े चार दिन काम करिए।
बाकी ढाई दिन जो है आप आराम करिए। तो ऐसा किया है यूएई ने, और ऐसा करने वाला यूएई जो है वो पहला कंट्री है। ठीक है, यूएई पहला कंट्री है। यूएई के बारे में बहुत सारे current affairs हैं, मतलब पहला इलेक्ट्रिक कोल से इलेक्ट्रिसिटी बनाने वाला पहला देश है, नौराल मतरूसी को लेकर के आए, और गोल्डन वीजा स्कीम, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग daily current affairs में ऑलरेडी डिस्कस करते रहते हैं। तो अभी हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन के ऊपर फोकस कर रहे हैं कि दिसंबर में क्या current affairs रहे, तो इसीलिए हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं, हम सिर्फ क्वेश्चन जो दिसंबर में न्यूज़ रही चर्चा में उसके ऊपर बात कर रहे हैं। ठीक है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा? भोकाल चल रहा है एकदम, कोई परेशानी तो नहीं है भाई? जो लोग नाराज हो रहे हो चश्मा देख के प्लीज़ नाराज मत हुआ करो, चश्मा चश्मा मजबूरी है यार। कई लोग चश्मा से बड़ा शिकायत हो गई है मेरी कि ये देखो आदमी कितना स्टाइल में पढ़ा रहा है, मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि यार मतलब कोई भी मेरे सामने आए और स्टाइल में मार चश्मा वश्मा पहन के पढ़ाए तो अच्छा नहीं लगता मुझे। ठीक है, चलो। Sanket Mahadev 2021 Commonwealth senior championship gold medal, नाम याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, गोल्ड मेडल संकेत महादेव। तो सरगर ने 7 दिसंबर 2021 को ताशकंद में चल रही राष्ट्रमंडल खेलों प्रतियोगिता में पुरुषों की 55 किलोग्राम कैटेगरी में ये पदक जीता है। कौन है? संकेत महादेव। ठीक है, 113 किलो वजन उठा दिया उन्होंने। हाल ही में सीडीएस जनरल का निधन हो गया, बहुत दुखद खबर रही, पता होगा आपको। भारत के पहले chief of defence staff Bipin Rawat ji का निधन हो गया। अच्छा, बिपिन रावत जी किस राज्य के थे, किस राज्य के रहने वाले थे? याद रखिएगा पिथौरागढ़ के रहने वाले थे। अब पिथौरागढ़ तो आपको पता ही होगा, उत्तराखंड। लेकिन जो इनका हेलीकॉप्टर दुर्घटना घट हुआ था, दुर्घटना घटी थी आपको, तमिलनाडु में हुई है। तमिलनाडु के कुन्नूर में उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था। तमिलनाडु के कुन्नूर में उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? बहुत आसान, 10 दिसंबर को। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस जो है प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। और इसकी बार इसकी थीम रही equality reducing inequalities and advancing human right, समानता और असमानताओं को कम करना, मानव अधिकारों को आगे बढ़ाना। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन का दौरा करने वाले पहले जापानी पर्यटक कौन बने? स्पेस स्टेशन हो आए, ये है योसाकू मैजावा। ये कौन है? योसाकू मैजावा। ठीक है, इनको रूस द्वारा लीज पर लिए गए बैकन और कॉस्मोड्रोम से सोयुज अंतरिक्ष यान में उड़ान भरी है। वे अपने सहायक एजो हिरोनो के साथ अंतरिक्ष में 12 दिन बिताएंगे, वहीं पर खेलकूद खेलेंगे, बैडमिंटन टूर्नामेंट भी करेंगे वहां पे। कौन सा टूर्नामेंट खेलेंगे जाके? बैडमिंटन। योसाकू माइजावा।
संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन को अभी हाल ही में ऑब्जर्वर का दर्जा दिया है? ऑब्जर्वर का दर्जा मतलब ये हो गया कि अब इनकी बात भी जो है वो विश्व पटल पर मानी जाएगी, सुनी जाएगी, समझी जाएगी। तो right answer is ISA, International Solar Alliance. International Solar Alliance मुख्यालय गुरुग्राम, एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन जिसका मुख्यालय भारत में है और इसके जो हेड हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, वो है अजय माथुर। हेड कौन है? अजय माथुर। यूएसए इस पर रेटिफाइड होने वाला यानी कि समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 101वां देश बना, 101 कंट्री। अब तक 101 देशों ने इस पर हस्ताक्षर किए हैं। यूएसए सबसे नया मेंबर है संयुक्त राज्य अमेरिका। एशिया पावर इंडेक्स 2021 में सबसे शक्तिशाली देश में भारत कौन से नंबर पर है? यानी एशिया में जिन देशों का प्रभाव है अगर बात की जाए तो उनमें भारत कौन से नंबर पर है? तो एशिया में जिन देशों का प्रभाव है उनमें सबसे एक नंबर पर है अमेरिका, दूसरे नंबर पर चाइना, तीसरे नंबर पर जापान और भारत चौथे नंबर पर यहां पर बना हुआ है। भारत एशिया पावर इंडेक्स का मतलब यह है कि यहां पर हिम्मत किसकी काम कर रही है, यहां पर दम कौन है, किसके अंदर दम है कि ये काम कर सके। भाई अभी यार मजा नहीं आ रहा, मैं तो सोच रहा था आज 200 लाइव करोगे तुम लोग, मैं तो 1000 लाइव सोच के आया था, चलो 200 ही करा दो यार, 150 तो करा दो कम से कम, मतलब इतने तो कराई दो जितने रोज आते हैं। बहुत मेहनत लगती है मंथली जलजला में और आप उसकी कदर नहीं करते हो, है ना। चलो 2017-19 की अवधि के लिए डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किसे दिया गया? दो साल में एक बार दिया जाता है, द्विवर्षीय पुरस्कार है, ये किसको दिया गया? एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार डॉक्टर प्रवीण राव, डॉक्टर प्रवीण राव। बाकी के तो हम लोग दो चार देख चुके हैं, है ना। ये तेलंगाना कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति हैं doctor Praveen Rao. So M S Swaminathan हरित क्रांति के जनक है, सातवां पुरस्कार था, ये याद रखिएगा। इसमें दो लाख रुपए नगद पुरस्कार, एक स्वर्ण पदक और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। हाल ही में किन दो नदियों को जोड़ने वाले की परियोजनाओं को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी दे दी कि लो जोड़ लो। इसमें क्या होगा, एक नदी में पानी कम है, एक नदी में पानी ज्यादा है, तो एक नदी का पानी दूसरी नदी में आ जाएगा, जिससे एक जगह जब बाढ़ आती है तो बाढ़ वाला पानी इधर आ जाएगा। तो ये है केन और बेतवा। केन और बेतवा दोनों नदियां कहाँ बहती हैं? मध्य प्रदेश में बहती हैं, यमुना की सहायक नदियां हैं। केन और बेतवा को जोड़ने के लिए चवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ रुपए की मुद्रा क्या लागत बताई जा रही है। इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी। दोनों ही मध्य प्रदेश में बहती हैं, इसको याद रखिएगा। भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान कब लॉन्च करेंगे? यानी कि पहली बार भारत कब आदमी को ऊपर भेजेगा अंतरिक्ष में, ये बताना है। तो ये आपका लॉन्च होने वाला है 2023 में। भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन कब लॉन्च होगा? 2023 में लॉन्च कर देंगे। और इससे पहले हम लोग ऐसे डेमी रॉकेट वगैरह भेजेंगे जिसमें आदमी नहीं होगा। तो पहली बार आदमी जो है वो 2023 में जाएगा, मनुष्य जो है वो 2023 में जाएगा, ठीक है।
Royal Institute of British Architect द्वारा रॉयल गोल्ड मेडल किसे दिया गया? Royal gold medal British architect की बात की जा रही है, मतलब कोई ना कोई आर्किटेक्चर होगा, आर्किटेक्ट होगा। कौन है? हेमा मालिनी तो आर्किटेक्ट है नहीं, अनीता देसाई लेखक है, एस के सोहन राय पता नहीं कौन है, लेकिन right answer is Balkrishna Doshi. Balkrishna Doshi ने ही आईआईएम बेंगलोर बनाया। कभी देखा है आईआईएम बेंगलोर? बहुत बढ़िया बनाया, शानदार बनाया। आईआईएम बेंगलोर इन्होंने ही बनाया। यूनिसेफ का नया कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया? एकदम नया क्वेश्चन, एकदम heavy appointment. UNICEF Henrietta H Fore retired, अब उनकी जगह कौन आ गई? उनकी जगह आ गई कैथरीन रसेल। कैथरीन रसेल कहाँ की हैं? अमेरिका की हैं। UNICEF full form United Nation Child Emergency Fund. UNICEF 1946 में डेवलप किया गया। स्थापना कब की गई? 1946 में। अमेरिका ही इसके हमेशा हेड बनते हैं। पीडीएफ मिल जाएगा, आप क्यों परेशान हो? देखना है भाई, ये है Catherine Russell from America. Henrietta H Fore का स्थान लेंगी और इसके सभी कार्यकारी निदेशक जो हैं वो अमेरिकी ही रहे हैं। फॉर्चून इंडिया 2021 की शक्तिशाली महिलाओं की सूची के अनुसार भारत की सबसे शक्तिशाली महिला कौन है? भूरालाल धाकड़ काहे रो रहे हो भाई, क्यों ऐसा मुंह उतारे हो? Right answer is Nirmala Sitharaman, top पर रही हैं सबसे ताकतवर महिला के रूप में। नंबर एक पर निर्मला सीतारमन है, दूसरे नंबर पर नीता अंबानी है इस सूची में, तीसरे नंबर पर सौम्या स्वामीनाथन है, किरण मजूमदार शाह चौथे नंबर पर, सुचित्रा एला जो हैं ये भारत बायोटेक की है, अरुंधति भट्टाचार्य सातवीं नंबर पर गीता गोपीनाथ, आठवें नंबर पर मिसाइल वुमेन टेसी थॉमस। ठीक है, आगे चलते हैं। हैदरपुर आर्द्र भूमि को रामसर साइट के रूप में मान्यता दी गई है, ये कहां पर है? हैदरपुर वेटलैंड जो है ये उत्तर प्रदेश में है और इस तरीके से अब उत्तर प्रदेश में 10 वेटलैंड हो गए हैं। पूरे भारत में सबसे ज्यादा जो वेटलैंड्स हैं वो आपके यूपी में है। यूपी का जो है हैदरपुर, ये बिजनौर के पास आपको देखने को मिलेगा, उसको अभी हाल ही में रामसर साइट का दर्जा प्रदान किया गया है। अब भारत में कुल कितने रामसर साइट हो गए हैं? 47 हो गए, इसको याद रखिएगा। अभी हाल ही में ये थोड़ा सा आंकड़ा है कि सबसे बड़ा जो वेटलैंड है भारत के अंदर वो चिल्का है। सुंदरबन थोड़ा थोड़ा सूखा है इसलिए इसको, इसको पूरा कंप्लीटली नहीं मानते हैं। वैसे एरिया वाइज तो सुंदरबन ज़्यादा बड़ा हो जाएगा।
और उत्तर प्रदेश में 10 इंडियन वेटलैंड हो गए हैं। रेणुका वेटलैंड हिमाचल प्रदेश का ये सबसे स्मॉलेस्ट वेटलैंड है, यानी कि सबसे छोटी आर्द्र भूमि है, मात्र 20 हेक्टेयर की है। सबसे पहले चिल्का उड़ीसा और केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान को भारत का पहला रामसर साइट का दर्जा प्राप्त हुआ था। दो लोगों को एक साथ प्राप्त हुआ था, चिल्का उड़ीसा और आपका ये केवलादेव नेशनल पार्क। इसके अलावा अभी हाल ही में चार नए दिए गए थे, थोल वधावन गुजरात के, थोल वधावन गुजरात के, सुल्तानपुर और भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हरियाणा, ये दो अभी चार अभी दिए गए हैं। बयालीस हो चुके थे, बयालीस चार छियालीस हुए और सैंतालीसवां आपका ये हैदरपुर हो गया, ठीक है। बहरीन में आयोजित चौथे एशियाई युवा पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते? भाई साहब हाहाकार मचा दिया। भारत ने वहां पर कुल इकतालीस पदक जीते एशियाई युवा पैरा खेलों में। कहां पर आयोजित हुए? बहरीन। बहरीन की राजधानी मनामा, बहरीन की राजधानी मनामा। और वहां पर भारत ने कितने पदक जीते हैं? इकतालीस जीते हैं, इकतालीस, इकतालीस, ठीक है। तो भारत ने चौथे, ये एशियाई चौथा संस्करण था एशियाई युवा पैरा खेलों का, जिसमें भारत ने इकतालीस पदक जीते हैं, जिसमें बारह स्वर्ण हैं, पंद्रह रजत हैं और चौदह कांस्य पदक हैं। पंद्रह रजत और चौदह कांस्य पदक जीते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहां पर थोड़ा सा आपको ये याद रखना चाहिए, ये जो मेडल है, मेडल टेबल है, वो ओलंपिक की है, टोक्यो ओलंपिक की। इसमें भारत ने एक स्वर्ण जीता था, दो रजत जीते थे और चार सिल्वर जीते थे, तो कुल मिला के सात पदक भारत ने हासिल किए थे और भारत अड़तालीसवें स्थान पर रहा। जबकि टोक्यो पैरालंपिक की बात की जाए तो भारत तेईसवें स्थान पर था, पांच स्वर्ण पदक, आठ रजत पदक, पांच आठ छह, यानी उन्नीस टोटल पदक भारत ने जीते थे। ये जरूर याद रखिए, ये आपको करना है, ठीक है। बढ़िया। लोअर पीछेस मेंस में बहुत क्वेश्चन मैच हुए थे आपके current affairs से। यार मेरा current affairs नहीं है, मैं फिर आपसे कहता हूँ, ये जो current affairs मैं बनाता हूँ, मैं daily current affairs के बेसिस पे बनाता हूँ। तो हर रोज से जब आप एक एक दो दो न्यूज़ निकालोगे ही इंपॉर्टेंट, तो current affairs जाएगा कहाँ, इसलिए ये ज़्यादा फंसता है। बाकी मुझे नहीं पता होता कि पेपर में क्या आ रहा है, थोड़ा सा गैस हो जाता है कि हाँ पेपर में ये ऐसे आ रहा है, सच्चाई यही है। तो जब आप ये कहते हैं कि मेरा current affairs है, इसका मतलब आपने उस चीज़ को ध्यान से पढ़ा, मैंने तो सबको पढ़ाया है ना, तो आपने उस चीज़ को ध्यान से पढ़ा। युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? नीना गुप्ता। थोड़ा सा और फास्ट कर दें क्या कि ठीक है, कितने लोग कह रहे हैं थोड़ा और फास्ट कर दो। नीना गुप्ता जी कहाँ की हैं? कोलकाता की हैं, आप इन्हें देख लीजिए, है ना, जी भर के देख लीजिए। और कोलकाता के आईएसआई इंस्टीट्यूट में प्रोफेसर हैं। कलिंग साहित्य पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से किसे सम्मानित किया गया? इसमें एक तस्वीर में आप पहचानिए।
बिल्कुल पीडीएफ मिलती है, क्यों नहीं मिलेगी भाई, ठीक है। राइट आंसर is A and B both. Srinivas Udgata और दिव्या दत्ता को दोनों को कलिंग साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब बात यह है कि कलिंग साहित्य पुरस्कार जो है ये कलिंग साहित्य महोत्सव के आठवें संस्करण के उद्घाटन पर उड़ीसा के पर्यटन मंत्री ने प्रदान किया था। कलिंग साहित्य पुरस्कार जो है ये उड़ीसा सरकार द्वारा दिया जाता है। अक्सर पूछा जा सकता है कि ये किस सरकार द्वारा दिया जाता है, तो उड़ीसा सरकार द्वारा कलिंग साहित्य पुरस्कार दिया जाता है। जैसे कलिंग तो आप समझ जाएंगे कि उड़ीसा से संबंधित है, तो उसके लिए कुछ बड़ी बात है नहीं। अगला सवाल, 28 अक्टूबर 2021 से एक वर्ष के लिए शंघाई सहयोग क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना की अध्यक्षता किसने ग्रहण की है, किसने चेयरमैनशिप ली है? तो वो है इंडिया। भारत इस बार मुझे लग रहा है जितनी भी आतंकवाद विरोधी कमेटी है उन सभी जगह अध्यक्षता ग्रहण कर रहा है। तो 28 अक्टूबर 2021 से एक वर्ष के लिए शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि आपका एससीओ आप जिसे बोलते हैं, नाम में शंघाई जरूर है बट इसका मुख्यालय बीजिंग में है, ये याद रखिएगा। इसके नाम में शंघाई जरूर है बट इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? बीजिंग, चाइना में। इसकी स्थापना कब की गई थी? 15 जून 2001 को इसकी स्थापना की गई थी। 2017 में इसमें भारत और पाकिस्तान को शामिल किया गया। 2017 में इसमें इंडिया और पाकिस्तान को शामिल किया गया था। शंघाई सहयोग corporation organise Shanghai corporation organisation में 8 मेंबर स्टेट हैं, China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan और उज्बेकिस्तान, जबकि 4 ऑब्जर्वर स्टेट हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। तो फिलहाल यहां पर अब इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? आतंकवाद विरोधी संरचना की अध्यक्षता हमने किसने ग्रहण की है? भारत ने। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद के लिए एक बार फिर से सदस्य के रूप में किसे नामित किया गया है? सर आगे, क्या मतलब? सर आगे बढ़िए। अच्छा मतलब थोड़ा सा बताओ नहीं, देखो कितना सारा लाइक हो गया यार, सब लोग यहां पर रहते हैं तो अभी मजा आ जाता। भारत, आईएमओ का मुख्यालय बताओगे कहां पर है? आईएमओ इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहां पर है? लंदन में। ध्यान रखना, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहां पर है? अब देखो मैं ये बोल दिया ना लंदन, हो सकता है कि यही आपसे पूछा जाए, ये समुद्री संगठन ना पूछा जाए कि कौन सा निर्वाचित हो गया। तो भारत के साथ साथ दस और दस और देश भी निर्वाचित हुए हैं। तो आईएमओ का मुख्यालय कहां पर है? आईएमओ का मुख्यालय आपका लंदन में है, इसको याद रखिएगा। और उन 10 देशों को श्रेणी में हुआ है जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार के सबसे ज्यादा हित से जुड़े हैं। इसमें भारत भी हुआ है, ऑस्ट्रेलिया भी हुआ है, ब्राजील भी हुआ है, कनाडा भी हुआ है, Sweden, France, Germany, Netherland, Spain और यूएई भी शामिल हैं, जो शिपिंग के लिए पूरा विश्व का, मतलब जैसे आप कहीं जहाज वहाज चलाना चाहें तो इन्हीं इनसे परमिशन आपको लेनी पड़ेगी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? लंदन में है। और वर्तमान समय में इसके जो हेड हैं वो किटैक लिम है। अब ये पूछा जा सकता है कि किटैक लिम किस देश से आते हैं, तो ये साउथ कोरिया से आते हैं। किटैक लिम कहाँ के हेड हैं? आपके आईएमओ के हेड है किटैक लिम, याद रखिएगा।
ठीक है, बहुत बढ़िया क्रैक इंग्लिश। आगे, वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंकिंग कितनी है? ठीक है, तो वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट के अनुसार भारत का रैंक कितना है? भारत का रैंक है 56। कोई नहीं, आराम से पढ़ो। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग का मतलब समझ रहे हैं कि भारत में कितना टैलेंट है, इसके रैंकिंग में कौन सा 56 नंबर पर है। स्विट्जरलैंड जो है वो टॉप पर रहा है। International Institute for Management Development World Competitive Centre ने इसको डेवलप किया। 56 याद रखना, ठीक है। सत्तरवीं मिस यूनिवर्स का ताज किसने जीता? अब कुछ पता हो चाहे ना पता हो, ये तुमको जरूर पता होगा। लो भाई मैं हट जाता हूं, तुम्हारे और इनके बीच में आता नहीं हूं। तो ये है Harnaaz Sandhu. Vaidehi Dongre Miss India USA चुनी गई थी। मिस इंडिया मिस यूनिवर्स 2020 जो थी वो आंड्रिया मेजा थी। इन्हीं का खिताब जो है वो अब इनके सर आ गया है 2020 में। मनसा वाराणसी फेमिना मिस इंडिया है, यानी मिस वर्ल्ड जो होगा अब होने वाला होगा थोड़े दिन में, उसमें जाएंगी, ठीक है। हरनाज संधू 21 साल बाद भारत को ताज मिला है। उन्नीस सौ चौरानवे में सुस्मिता सेन और 2000 में लारा दत्ता ने यह खिताब जीता था। भारत ने तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर कितने मध्य एशियाई देशों को मुख्य अतिथि के रूप में नामांतरित किया है? अब तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस आएगा, कब आएगा? 26 जनवरी को। तो कितने मिडिल एशियन कंट्रीज को बुलाया गया है? पांच। कितने मिडिल एशियन कंट्रीज को बुलाया गया है? पांच। तो भारत ने तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर सभी पांच मध्य एशियाई देशों को बुलाया है। सभी पांच मध्य एशियाई देशों में देखा जाए तो कजाकिस्तान, कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान, राजधानी जरूर पढ़ते चले। किर्गिस्तान, किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक। ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान की राजधानी टुसाम्बे, ठीक है। और तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी मनात, नहीं तुर्कमेनिस्तान की करेंसी है मनात। आसाब घाट, असागबाद, असगाबाद, असागबाद ऐसे बोला जाता है राजधानी। उज्बेकिस्तान की तो आपको पता ही होगी, ताशकंद। राजधानी जरूर रखें। 2014 में जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, उन्होंने सबसे पहले बराक ओबामा जी को बुलाया, फिर फ्रैंकाइस होलांदे को बुलाया, फिर यूएई के मोहम्मद जायद अल नाहयान को बुलाया, फिर 10 एशियन कंट्रीज के हेड को बुला लिया 2018 में। साउथ अफ्रीका में सिरिल रामफोसा को बुला लिया साउथ अफ्रीका के 2019 में, और 2020 में जेयर ब्राजील के जेयर बोल्सोनारो को बुला लिया। तो अब ये हो रहा है कि पहली बार ऐसा होगा कि सभी पांच मध्य एशियाई देश जो हैं बुलाया गया है एक, और दूसरी बार इतने सारे लोगों को एक साथ बुला रहे हैं। इससे पहले एशियन कंट्रीज को बुलाया था 2018 में। कब बुलाया था? 2018 में। पूछा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं, पूछा जा सकता है।
हाँ, अगला, दुबई में आयोजित फिडे विश्व चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? ये तस्वीर देख के पहचान सकते हो कौन है ये। फिडे विश्व चैंपियनशिप का खिताब जो है वो मैग्नस कार्लसन ने जीता। किसने जीता है? Magnus Carlsen. Magnus Carlsen किस देश के हैं? नॉर्वे के। कई लोग इन्हें रूस का समझते हैं, नॉर्वे के हैं। मौजूदा विश्व शतरंज चैंपियन नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने अपने खिताब का बचाव किया और फिडे विश्व चैंपियनशिप एक बार फिर से जीत ली, जो दुबई में हो रही थी। जो कहां हो रही थी? दुबई में। भारत में हर साल राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? National energy conservation day. अच्छा बताओगे जरा, स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स अब ये टॉप किस राज्य ने किया है अभी? अभी सी स्टेट एनर्जी यानी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में किस राज्य ने टॉप किया है? कर्नाटका। किसने राज्य राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? चौदह दिसंबर को। कब मनाते हैं? चौदह दिसंबर। ऑलमोस्ट सभी के आंसर सही थे। आजादी का अमृत महोत्सव ऊर्जा कुशल भारत, ये इस बार थीम है इसका। Amrit Mahotsav of freedom energy efficient India, ये इस बार इसका थीम है। हाँ जी, प्रतीक्षा रावत, हाँ जानता हूँ मैं, काफ़ी समय से जानता हूँ और वो हमेशा आती हैं, आप बहुत दिन बाद आए हैं शायद। 2021 के लिए टाइम पत्रिका का पर्सन ऑफ द ईयर किसे चुना गया? टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर किसे चुना? टाइम पत्रिका person of the year. Public health index जारी हुआ है, उसमें केरला है टॉप पर। Right answer is Elon Musk. अच्छा, अभी तक कितने भारतीय जो हैं वो टाइम के पर्सन ऑफ द ईयर चुने गए हैं? तो केवल एक भारतीय हैं जो अभी तक 1930 में बापू, बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है, जो लोग बाइडेन कर रहे हैं सुयस, तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, बाइडेन तो नहीं करना चाहिए था तुम्हें। जो बाइडेन और कमला हैरिस जो हैं वो 2020 में चुने गए थे, ये 2021 क्या है। Elon Musk is the right answer. Spelling गलत है थोड़ा सा, ई होना चाहिए यहाँ पर। स्पेस एक्स टेस्ला का संस्थापक। 100% पेपरलेस होने वाली दुनिया की पहली सरकार कौन सी है? 100% पेपरलेस होने वाली, यानी कि पूरी तरीके से इन्होंने पेपर हटा दिया। दुबई। दुबई में ही है बुर्ज खलीफा। अमीरात के crown prince Sheikh Hamdan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum के अनुसार, नाम देखो, prince Sheikh Hamdan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum के अनुसार दुबई सरकार पूरी तरह से पेपरलेस होने वाली दुनिया की पहली सरकार है और अब ये पूरी तरह से डिजिटल है। हाल ही में किस राज्य ने सामान्य श्रेणी आयोग का गठन कर दिया? सामान्य श्रेणी आयोग जनरल कैटेगरी आयोग, जनरल कैटेगरी कमीशन किसने किया? हिमाचल प्रदेश ने। और ऐसा नहीं कि हिमाचल प्रदेश ऐसा करने वाला पहला राज्य है, इससे पहले भी इससे पहले भी एक राज्य जो है वो सामान्य श्रेणी के लिए आयोग का गठन कर चुका है, सवर्णों का आयोग, सवर्ण आयोग का गठन कर चुका है, और वो है आपका हिमाचल प्रदेश दूसरा राज्य है। और इससे पहले आपका आ, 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 मुझे लग रहा है मध्य प्रदेश था, हाँ मध्य प्रदेश इधर राइट आंसर, मध्य प्रदेश जो है वो पहला राज्य था। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल का नाम बता पाओगे? गवर्नर हिमाचल प्रदेश के, ये इसके गवर्नर याद नहीं होंगे, देखना कितने लोगों को नहीं याद है। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है राजेंद्र आर्लेकर। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? राजेंद्र आर्लेकर। ठीक है, बहुत अच्छे। देश का पहला ड्रोन मेला कहां पर आयोजित किया गया? ड्रोन मेला, ड्रोन ये उड़ाया गया। देखो आप थोड़ा सा तस्वीर देखोगे तो दिखेगा वहां पे नाम दिख रहा है, क्या दिख रहा है वहां पे? देश का पहला ड्रोन मेला कहां पर आयोजित किया गया? ग्वालियर कह सकते हैं, यहां पे मध्य प्रदेश राइट आंसर, ग्वालियर में किया गया है इसको पहला। अभी तक इस तरह का मेला कहीं पर भी आयोजित नहीं हुआ था। ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स 2021 में भारत कौन से नंबर पर है? ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स अभी हाल ही में हेल्थ इंडेक्स जारी हुआ ना, नीति आयोग ने जारी किया। कौन सा राज्य पहले नंबर पे आया? केरला। किस राज्य ने सबसे अच्छी उछाल प्राप्त की? उत्तर प्रदेश। अभी आ जाएगा वो। तो ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स में भारत का नंबर 66 है। एक थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, एक है global food security index, global health ये स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक है, और ग्लोबल फूड सेफ्टी इंडेक्स या सिक्योरिटी इंडेक्स भी कहीं कहीं पर पढ़ने को मिल जाता है। 2021 में भारत की रैंकिंग 71 है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, मैं कंफ्यूज हुआ था तो शायद मैंने कहीं गलत बता दिया था। तो ग्लोबल फूड सेफ्टी इंडेक्स जो है वो 71 है, ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स में भारत का रैंकिंग 66 है। तो दोनों एक जैसे लगते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। तो हेल्थ में 66 है, स्वास्थ्य थोड़ा उसमें रैंकिंग अच्छी है हमारी, सिक्योरिटी जो खाना है वो उतना अच्छा नहीं है, 71 है। ठीक है, इसमें यूएसए जो है वो टॉप पर है, ऑस्ट्रेलिया दूसरे नंबर पर है, भारत छाछठवें नंबर पर है, सबसे खराब स्थिति में सोमालिया है 195। अगला प्रश्न, नवंबर के लिए ICC player of the month किसे चुना गया? इनको तो पहचानते ही होंगे, डेविड वार्नर को कौन नहीं जानता, हैली मैथ्यूज को भले ही नहीं जानते होंगे। तो female and male, A and B both.
हाँ, फाओ का मुख्यालय जो है वो इटली रोम में है। तो ICC player of the month कौन चुना गया है? डेविड वार्नर और वेस्ट इंडीज की हेली मैथ्यूज। किस राज्य के मिथिला मखाना को जीआई टैग मिला? ये मखाना खाते हो, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, प्रोटीन बहुत होता है इसमें, खाया करो। लेकिन इसको जब भी आप सेवन करें मखाने का, उसको नमक के साथ सेवन ना करें। जो भी आपके घर में होंगे तो उनसे भी बोलिएगा कि मखाने का सेवन दूध के साथ करें या फिर नमक के साथ इसका सेवन ना करें, क्योंकि जब ये नमक के साथ आप इसका सेवन करते हैं तो इसका प्रोटीन मर जाता है, मतलब उतना फायदा आपको ये नहीं पहुंचाएगा, इवन बीपी भी बढ़ सकता है। तो इसका सेवन जो है मखाने का आप किसके साथ किया करें? फिलहाल बिहार से है ये, बिहार का है मिथिला मखाना, मिथिला है तो मतलब बिहार ही होगा, ये भी क्या क्वेश्चन हुआ। Raj Kapoor the master at work का विमोचन किसने किया? ये पुस्तक है, इसका विमोचन जो था वो तो किया है आपका वेंकैया नायडू जी ने, लेकिन इस पुस्तक को लिखा किसने है? इस पुस्तक को लिखा है राहुल रवेल ने, उनके सहयोगी रहे हैं राहुल रवेल, उन्होंने इस पुस्तक को लिखा है। ठीक है, इसका विमोचन तो वेंकैया नायडू ने किया है, मतलब विमोचन आप कहेंगे तो वेंकैया नायडू ने किया। भारत में विजय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे पूरा डिक्लेयर हो जाता है। देखो कि नियाजी जी जो हैं वो हस्ताक्षर कर रहे हैं, आत्मसमर्पण कर रहे हैं, छक्के छुड़ा दिए गए थे पाकिस्तान के 16 दिसंबर 1971 को। भारत हर साल अपना विजय दिवस 16 दिसंबर को मनाता है। ठीक है, और इस बार हमने कौन सा विजय दिवस मनाया था? 50वां विजय दिवस मनाया था। किस अंतरिक्ष एजेंसी के एक अंतरिक्ष यान ने सूर्य को पहली बार छुआ है? अभी तक कोई ऐसा नहीं कर पाया। कौन है जो ये छू सूर्य को छू के छू के चला आया और जा ही रहा है? 6,90,000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा सकता है ये। बाप रे, क्या स्पीड है। ये है नासा का पार्कर प्रोब। इसका नाम क्या है? Parker probe. पार्कर से मुझे स्पाइडरमैन की याद आ जाती है। Parker probe. किस देश ने टेदर नाम की दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी को उपयोग की अनुमति दे दी है? देखो भाई साहब कितने लाइक हो गए हैं वीडियो पे, इतने सारे लोग बने रहते तो मजा आ जाता। किस देश ने टेदर नाम की दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी को उपयोग की अनुमति दी है? म्यांमार गए हो आप लोग? नहीं गए हो? मैं आपको ले चलता हूँ, आओ चलें। म्यांमार में क्या हुआ कि आंग सान सू की सरकार को मिन आंग हेलेंग ने स्थापित कर दिया। ऐसे में बैंक वाले जो थे वो उनका सपोर्ट नहीं कर रहे थे, उनको करेंसी नहीं मिल रही थी। तो उन्होंने कहा ठीक है तुम ना दो, हम एक टेदर नाम की करेंसी ले लेते हैं। उन्होंने टेदर नाम की करेंसी को मंजूरी दे दी। राइट आंसर इज म्यांमार ना। म्यांमार की राजधानी तो आपको पता ही होगी, नहीं पता है? मंत्री याद रखिएगा मिन अग हेलियांग, वर्तमान समय में पीएम पीएम है मिन आग हिलियांग।
ठीक है, चलो। प्राइड प्रेजुडाइस एंड पंडितरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ये पुस्तक किसने लिखी? प्राइड प्रेजुडाइस एंड पंडितरी, पहचानो इन्हें। पहचानना क्या है, किताब ही सामने आ गई है। तो ये है शशि थरूर। कौन है? शशि थरूर। पूर्व केंद्रीय मंत्री और लोकसभा सांसद डॉक्टर शशि थरूर की तेईसवीं पुस्तक प्राइड प्रेजुडाइस एंड पंडितरी का हैदराबाद में विमोचन किया गया है। उनकी एक पुस्तक काफी चर्चा में रही, एन एरा ऑफ डार्कनेस। जाने कितने एग्जाम में ये पूछी गई है। 2019 में इसको साहित्य अकादमी मिला था ना, तो इस बार जितने भी एग्जाम हुए ssc के, सब में भर भर के पूछा कि एन एरा ऑफ डार्कनेस किसकी पुस्तक है? शशि थरूर की। सेना प्रमुख जनरल किसने चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? ये हैं हमारे थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवाने जी। ये भारत के 27वें सेना अध्यक्ष हैं। कौन से अध्यक्ष हैं? 27वें। इनका क्रम जरूर याद रखें। 27वें सेना अध्यक्ष हैं, क्योंकि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अब पद पर खाली पड़ा हुआ है बिपिन रावत के जाने के बाद, तो अब पुरानी व्यवस्था लागू कर दी गई है जिसे चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी कहते हैं। चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है वो तीनों सेनाओं के प्रमुख होते हैं अगर कोई ऐसी समस्या आती है तो। किस देश ने पीएम मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार नग दग पेलगी खोरलो से सम्मानित किया है? इस अवार्ड का ना, नाम ही ऐसा लग रहा है कि यार मतलब अवार्ड दे रहे हैं कि मतलब क्या कर रहे हैं, नगदग पेलगी खेरलो, हाँ मतलब ऐसा लग रहा है पकड़ पकड़ के पीट रहे हैं। तो भूटान ने सर्वोच्च नागरिक अवार्ड दिया है किसको? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, जिसे ड्रग ग्याल्पो भी कहा गया है, जिसको ड्रग ग्याल्पो पुरस्कार भी कहा गया है। तो भूटान के प्रधानमंत्री कौन है? लोटे सोरिंग। ये भूटान का सर्वोच्च सम्मान है जो पीएम मोदी जी को दिया गया। टाइम पत्रिका की 2021 की एथलीट ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया? टाइम पत्रिका की 2021 की एथलीट ऑफ द ईयर के रूप में चुनी गई सिमोन बाइल्स। टोक्यो ओलंपिक में कई सारे मेडल जीत सकती थी, बट अपनी मानसिक स्वास्थ्य के चलते उन्होंने काफी बड़ा फैसला लिया और फाइनल से पहले हट गई। सिमोन बाइल्स जो हैं वर्तमान समय में यूएसए की जिम्नास्ट हैं और विश्व की नंबर एक जिम्नास्ट में मानी जाती हैं। सिमोना बाइल्स के साथ पिछले साल कथित उनके डॉक्टर ने कुछ गलत हरकत की थी, जिसके बाद भी वो कंपटीशन में आई और अपने आप को संभाला और वापस ट्रैक पर आई। इस वजह से उन्हें टाइम पत्रिका ने एथलीट ऑफ द ईयर के पुरस्कार से सम्मानित किया था। चार बार की ओलंपिक पदक विजेता है और कहा जाता है कि हवा में अगर कोई जिम्नास्ट तैर सकता है तो वो सिमोना बाइल्स है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महिलाओं के लिए शादी की न्यूनतम उम्र 18 से बढ़ाकर 21 कर दिया है। बढ़िया किया कि खराब किया?
बढ़िया किया कि खराब किया? तो राइट आंसर हो जाएगा 18 से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दी है। और ये क्यों की गई है? जया जेटली जी की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की गई थी, उन्होंने बताया कि भाई ऐसा कर देना चाहिए। सही हुआ कि गलत हुआ? सर अब कितना बचा है? जितना बचा है वो सब इंपॉर्टेंट है। कोई ऐसा क्वेश्चन तुम्हें लग रहा है जो तुम्हारे एग्जाम में आने लायक नहीं है? जो भी हमसे ये पूछ रहे हैं कि सर अभी कितना बचा है, आप मुझे बताइए, एक भी क्वेश्चन आपको ऐसा लग रहा है जो आपके एग्जाम में आने लायक नहीं है? और क्या मैं किसी क्वेश्चन पे एक मिनट से ज्यादा दे रहा हूं? नहीं। सरकार ने मिश्रण के लिए एथेनॉल पर जीएसटी दर को 18% से घटाकर ताकि ज्यादा से ज्यादा एथेनॉल मिलाया जाए, कितना कर दिया है? बढ़िया है, अच्छा मैं एकदम बढ़िया हूं कपिल शर्मा, आप बताइए। सरकार ने क्या कर दिया है इसको घटाकर। तस्वीर देखा करो, तस्वीर देखोगे तो बहुत कुछ याद रहेगा। हरा हरा पत्ता देखो, यहाँ पे हरा पत्ता लगा है पेट्रोल वाली नली के आगे और हरा हरा फ्यूल निकल रहा है। तो 5% कर दिया है, 18 से घटा के सीधे 5%, पेट्रोल सस्ता होगा इससे। Global entrepreneur of the year award से किसे सम्मानित किया गया, इन्हें जानते हैं? 5% किया गया भैया मेरे, 12 नहीं किया है, ध्यान से करो। आपके अनुसार क्या है, है ना? तो then right answer is Kumar Mangalam Birla, Aditya Birla group. तुम लोग तो रजाई के अंदर बैठे होगे, मैं तो एकदम यहाँ पे बैठा हूँ, पैर एकदम ठंडा रहे हैं बहुत कसे, कानपुर में गजब ठंड पड़ती है। तो global entrepreneur of the award, और ध्यान रखिएगा यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले वो पहले भारतीय उद्योगपति हैं। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? नहीं आ रहा क्या? अब इससे डायरेक्ट क्वेश्चन चल रहे हैं तब भी मजा नहीं आ रहा, बताओ क्या करूं, है ना? रख हौसला, वो मंदिर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी नहीं आएगा, और थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। गोवा मुक्ति दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ये पुर्तगाली बड़े दुष्ट थे, सबसे पहले आए और सबसे बाद में गए, 1500 के आसपास आ गए थे और 1961 में गए, मार मार के भगाए गए। कब? कब? 19 दिसंबर 1961 को। लेकिन फिर भी गोवा अपना स्थापना दिवस 19 दिसंबर को नहीं मनाता है, गोवा अपना मुक्ति दिवस मनाता है। गोवा अपना स्थापना दिवस यानी कि फाउंडेशन डे कब मनाता है ये बता दो। और आजकल प्रमोद सावंत जो है वो गोवा में बढ़िया झड़ी लगाए अपने। अच्छा, गोवा का मुख्यमंत्री भी अच्छे मिले, मनोहर पारिकर भी बहुत बढ़िया मुख्यमंत्री थे, इंसान भी बहुत अच्छे थे। प्रमोद सावंत भी बढ़िया आदमी है, आप उनको कभी सुनिए लगता है कि हाँ इंटेलेक्चुअल आदमी है। एक मुझे प्रमोद सावंत को सुनना अच्छा लगता है, जब वो बोलते हैं तो लगता है कि हाँ बढ़िया आदमी बात कर रहा है। और एक मुझे हेमंत बिस्वा शर्मा को भी सुनना अच्छा लगता है। मैं मानता हूं कि कुछ चीज़ों में वो कंट्रोवर्शियल रहते हैं, लेकिन स्पष्ट है एजेंडा कि मुझे ये करना है और मुझे वो आदमी सही लगता है। मतलब वो आपको खुश करने के लिए बात नहीं करेंगे, वो अपने एजेंडे पर ही बात करेंगे, और ऐसा व्यक्ति मुझे सही लगता है। गोवा अपना स्थापना दिवस 30 मई को मनाता है, क्योंकि 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। ठीक है जी, ये क्लास चल रही है नौ बजे, आठ बजे से।
डेटा एनालिटिक्स कंपनी के मुताबिक यू गव डॉट अनुसार दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रशंसित पुरुषों में, यानी जिनकी सबसे ज्यादा प्रेज होती है, प्रशंसा होती है, नरेंद्र मोदी कौन से नंबर पर है? ठीक है, गरीब किसान का बेटा आ गया, कह रहे योगी को सुनो नहीं तो बाहर कर देंगे। <laughs> योगी जी को सुनना अच्छा नहीं लगता, इसे करें। Data analytics you gov dot G के अनुसार शीर्ष 20 सबसे प्रशंसित पुरुषों में नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो 8वें नंबर पर है, है ना। पहले नंबर पर कौन है जिसकी सबसे ज्यादा प्रशंसा हो रही है? इसमें भारतीय भी हैं, वो लिस्ट में दिखा दूंगा। इस भारतीय में देखा जाए, इस लिस्ट में सबसे टॉप पर जो है वो बराक ओबामा है, दूसरे नंबर पर बिल गेट्स है, 8वें नंबर पर नरेंद्र मोदी है, नीचे थोड़ा सा आएंगे तो 12वें नंबर पर फिर सचिन तेंदुलकर का नंबर आता है, 14वें नंबर पर शाहरुख खान का, 15वें नंबर पर अमिताभ बच्चन। महिलाओं की बात करें तो मिशेल ओबामा, बराक ओबामा और मिशेल ओबामा, फिर एंजेलिना जॉली, तीसरे नंबर पर क्वीन एलिजाबेथ, और इसी लिस्ट में अगर आप थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे तो आपको मिलेंगी प्रियंका चोपड़ा 10वें नंबर पर। प्रियंका चोपड़ा के बाद 13वें नंबर पर आपको ऐश्वर्या राय बच्चन नजर आएंगी, जिनकी काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा होती है। फिर सुधा मूर्ति आपको नजर आएंगी, और फिर इसमें किसी भी भारतीय का स्थान नहीं है। तो ये पूरी इसकी रैंकिंग है। किस राज्य सरकार ने सहाय योजना शुरू की है? जैसे जब सहाय सुनते हैं तो ऐसा लगता है किसी की सहायता वाली योजना है, एक्चुअल में ये स्पोर्ट्स की योजना है और ये शुरू की है उत्तराखंड सरकार ने, नहीं शायद झारखंड ने, हाँ झारखंड ने शुरू की है, माफी चाहूंगा, झारखंड ने शुरू की है, कंफ्यूज हुआ मैं। तो ये किसने शुरू की है? झारखंड सरकार ने शुरू की है सहाय योजना, ताकि sports action toward harnessing aspiration of youth. ऐसा कोशिश की जा रही है कि कुछ लोग जो माओवादी के चक्कर में पड़ जाते हैं वो थोड़ा सा बच जाएं और यहाँ पर जाओ दत्ता खेला खेलो कूदो जाके, 14 से 19 वर्ष के आयु वर्ग के लड़के लड़कियों का पंजीकरण किया जाएगा। तू हो गया होगा 19 से ज़्यादा का ना। सर क्लास कब खत्म होगी? जब कंटेंट खत्म होगा क्लास खत्म होगी, खत्म ही होने वाली, ज़्यादा नहीं बची है। राज्य में खेलों को बढ़ावा देने के लिए खेल नर्सरी योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? खेल नर्सरी योजना, देखो दो तरह की योजनाएं आई, एक सहाय योजना आई और एक हरियाणा सरकार ने खेल नर्सरी योजना शुरू की है। मतलब जो स्कूल कॉलेजेस हैं वहां पर नर्सरी खोली जाए खेलों की, और उसमें जो भी बच्चे पढ़ेंगे उनको पंद्रह सौ रुपये प्रति माह वजीफा दिया जाएगा खाने पीने के लिए, और उसमें अगर किसी भी नर्सरी में बीस से पच्चीस, पच्चीस से कम बच्चे होंगे तो उसको बंद कर दिया जाएगा। तो बीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक आवेदन हो सकता है। अच्छा, पच्चीस रुपये प्रति लीटर पेट्रोल में सब्सिडी देगा राशन कार्ड वालों को। ये बात तुम्हारी सही है, जिसके पास राशन कार्ड होगा वो बाइक क्यों चलाएगा, या मतलब जिसके पास बाइक होगी वो राशन कार्ड क्यों रखे, लेकिन रखते हैं यार लोग। मैंने देखा कार वाले भी राशन कार्ड राशन कार्ड से लेते हैं। हमारे देश में सब ऐसे ही चलता है। हम लोग हमेशा दूसरों से उम्मीद करते हैं कि यार ये सही काम करे, और जहाँ पे मौका मिलता है वहाँ पे चूकता कोई नहीं है। तो राशन कार्ड है, मैंने देखा कई सारे कार वाले भी हैं जिनके पास राशन कार्ड है यूपी के अंदर, कानपुर के अंदर, और जाते हैं वहाँ पे मिट्टी का तेल ले आते हैं। मिट्टी तेल नहीं मतलब चाय वाला वाला ले आते हैं जाके।
ठीक है, कौन सा क्वेश्चन आया था? प्रज्ञा परिणीता नायक, कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हो आप? अच्छा, पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश में दो एक्सप्रेस वे अभी करे, एक पूर्वांचल एक्सप्रेस वे किया, एक गंगा एक्सप्रेस वे किया। पूर्वांचल एक्सप्रेस वे कहां से शुरू किया? पूर्वांचल एक्सप्रेस वे याद रखिएगा सुल्तानपुर से किया है, गंगा एक्सप्रेस वे शाहजहांपुर से किया। पूर्वांचल एक्सप्रेस वे सुल्तानपुर से किया है और गंगा एक्सप्रेस वे शाहजहांपुर से किया, दोनों अलग अलग हैं। ये शाहजहांपुर वाला जो है, ये गंगा एक्सप्रेस वे पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा है। ये मेरठ से शुरू होगा और प्रयागराज तक जाएगा। वैसे ये दिल्ली से जोड़ा जा रहा है, बारह सौ किलोमीटर का लंबा है। और वैसे ये काम पूरा होने के बाद ये उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे होगा, है ना। किस राज्य सरकार ने तमिल थाई वजथु को राज्य गीत के रूप में घोषित किया? अब तमिल थाई वजथु लिखा है तो तमिलनाडु ही करो ना, उसमें क्या है। और ये पूरी एक लिस्ट है, इसको देख लेना, है ना। सबसे पहला अगर कोई राज्य गीत अपनाया गया था तो वो था ओमोर अपनौर देश। ओमोर अपनौर देश जो है वो आसाम ने 1927 में ही अपना राज्य गीत अपना लिया था। तो सबसे पहला राज्य गीत, हम लोग को तो लगता था जैसे उड़ीसा ने ही अपनाया, केवल सब अपनाए पड़े। तो ये पूरा लिस्ट है, ये आप देख लेना, ठीक है। बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाले पहले पुरुष भारतीय कौन बने? फिर हार गए वहां पर Kidambi Srikanth. Right answer is Kidambi Srikanth. ये बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय पुरुष भारतीय बने। इससे पहले जो थी वो पीवी संधू और साइना नेहवाल इस टूर्नामेंट का फाइनल जीत चुकी हैं। तो ये गए बाद में, लेकिन फिर फिलहाल हार गए थे फाइनल में, लेकिन किदाम्बी श्रीकांत ने रजत पदक यहाँ पर जीत लिया था। किसने नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया? अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण इसरो तो करने से रहा, एचएएल करने से रहा, तो राइट आंसर ये डीआरडीओ ही करेगा ना। ये कैसा क्वेश्चन हुआ? DRDO is the right answer. अच्छा, डीआरडीओ के हेड कौन है? जी सतीश रेड्डी, ठीक है। डीआरडीओ के हेड कौन है? जी सतीश रेड्डी। एक बार और शेयर कराना दोस्तों। चिली के अगले राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? ये देखो आदमी कितना चीखता हुआ नजर आ रहा है। इनका नाम है गैब्रियल बोरिक। ओलाफ स्कोल मैंने आपको बता ही दिया, जर्मनी के चांसलर हैं। आडमा बैरो ये आपके चुने गए थे गाम्बिया के राष्ट्रपति, गाम्बिया के राष्ट्रपति चुने गए थे। गाम्बिया की राजधानी बांजुल। और मैग्डालेना एंडरसन तो हम लोग बात कर ही ली, स्वीडन के, स्वीडन की पहली पहले मैंने बता दी, ठीक। 2021 पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का सम्मान किसने प्राप्त किया? Who won the best female debut award of the Best female debut award of the at the 2021 Paralympic sports award, that is the right answer is Avani Lekhara. Avani Lekhara ने 50 मीटर एयर पिस्टल राइफल में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय हैं और एक ही ओलंपिक में। 10 मीटर पिस्टल में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, एक गोल्ड जीता है एक ब्रॉन्ज जीता है, ये याद रखिएगा। अवनी लेखारा, अवनी लेखारा कहाँ की है? हरियाणा की, सॉरी राजस्थान की है। अवनी लेखारा जो है राजस्थान की है, माफी चाहूंगा, राजस्थान की। योगी आदित्यनाथ पर पुस्तक the monk who transform Uttar Pradesh किसके द्वारा लिखी गई है? द मॉन्क हू ट्रांसफॉर्म ये पुस्तक लिखी है शांतनु गुप्ता ने। किसने लिखी है? शांतनु गुप्ता। याद करते जाइए, बस पढ़ते जाइए, देखते जाइए, खाना वाना खाते रहो साथ साथ में, रोको मत, खाना वाना खाते रहो, ठीक है। उन्नीस दिसंबर 2021 को ऋषभ पंत को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? ऋषभ पंत को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया था? दिख ही रहा है साफ साफ, उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। एक क्वेश्चन अभी और आएगा ऋषभ पंत से जुड़ा हुआ, तो उसको भी हम लोग देख लेंगे। टेस्ट में सौ बार नॉट आउट रहने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? ठीक है, टेस्ट में बिल्कुल आंसर करते जाइए, आंसर करते जाइए, और बस हम 400 लाइक के आंकड़े को पार करने वाले हैं। आप लोगों का साथ रहा तो बस दो लाइक की और जरूरत है, 400 का आंकड़ा हम पार कर देंगे। और आप चाहते तो आज 400 लाइव हो सकते थे, सभी लोग एक साथ नहीं आए, एकता में शक्ति होती है। और 400 लोग अगर एक वीडियो को लाइक दे, लाइव देख रहे होते तो पक्का वीडियो रिकमेंड होती। और ये वीडियो और ये क्लास उस चीज़ का उदाहरण है कि जहाँ पे मात्र केवल डेढ़ सौ के आसपास लाइक हुए हैं, और आप देखिए कमेंट कितना तेज ऊपर जा रहा है। तो right answer is James Anderson. भाई कभी कभी लास्ट में खेलने का भी फायदा होता है, टैलेंडर उतरो, पता लगा जीत गए, है ना, नॉट आउट रहे, अब तक ऐसा कोई नहीं कर पाया। सुशासन सप्ताह 2021 कब मनाया जा रहा है? सुशासन सप्ताह 20 से 25 दिसंबर। 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती होती है, उसी के हिसाब से मनाया जा रहा है इसे। और सुशासन सप्ताह की थीम याद रखिएगा, सुशासन सप्ताह की थीम है प्रशासन गांव की ओर। 20 से 25 दिसंबर, 20 से 25 दिसंबर सुशासन सप्ताह, आजादी के अमृत महोत्सव के रूप में। चीन में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट, चीन में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? फटाक से देखिए, बताइए। राइट आंसर जो आप देख पा रहे हैं तस्वीर, ये है Pradeep Kumar Rawat. Pradeep Kumar Rawat is the right answer, ठीक है। गोल्डन पीकॉक अवार्ड प्रबंधन अवार्ड किसे दिया गया है? लगातार एक ही एक ही संस्था जीत रही है गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन अवार्ड, यानी कि ये अपने डाइजेस्ट को या अपने वेस्ट को इस तरीके से मैनेज कर रहे हैं कि किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं आती है। तो that the right answer is SAIL. क्या हो जाएगा? सेल। सेल के अध्यक्ष कौन है? सोमा मंडल।
सेल की वर्तमान समय में अध्यक्ष कौन है, निदेशक कौन है, डायरेक्टर जनरल कौन है, प्रेसिडेंट भी आप कह सकते हैं, सोमा मंडल। ठीक है, लगातार तीन वर्षों से सेल इस पुरस्कार को जीत रहा है और इसकी दिशा में ये प्रबंधन, गोल्डन पीकॉक जो है ये आपका पर्यावरण प्रबंधन के लिए दिया जाता है। इसके अलावा एक और याद रखिएगा, आईआईटी रुड़की ने अभी हाल ही में most innovative institution by CII, confederation of Indian industry, इसके द्वारा भी एक पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है। तो पर्यावरण के लिए मोस्ट इनोवेटिव सोल्यूशन जो लेकर के आई वो आईआईटी रुड़की लेके आई, उसको ये अवार्ड दिया गया। किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता और मीडिया सेंटर का शुभारंभ किया गया, किस राज्य में किया गया? तो ये हैं अपने एनवी रमन्ना। एनवी रमन्ना मतलब नुथापलु वेंकटा रमन्ना, भारत के अड़तालीसवें चीफ जस्टिस हैं। आईएएमसी बोला जाए, IAMC, Indian arbitration arbitrate arbitration and media centre. इस तरीके से भारत और मान लीजिए किसी देश के इंटरनेशनल सॉरी इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन, यानी कि अगर भारत और किसी देश के बीच में कोई विवाद हो जाता है तो बिना कोर्ट जाए भी ये मुद्दा सुलझाया जा सकता है। तेलंगाना के हैदराबाद में स्थापित किया गया है, देश का पहला आर्बिट्रेशन यानी मध्यस्थता केंद्र स्थापित किया है। और ये किसकी उपज है, किसके दिमाग की उपज है? एनवी रमन्ना के दिमाग की उपज है, हमारे अड़तालीसवें चीफ जस्टिस। वर्तमान समय में तीन चीफ जस्टिस महिलाएं जो अभी हाल ही में चुनी गई हैं सुप्रीम कोर्ट में, हिमा कोहली, बीवी नागरत्ना और बेला एम त्रिवेदी, ये तीन महिलाएं हैं और कुल मिला के तैंतीस आपके जज हैं वर्तमान समय में। One plus thirty two, one chief justice हैं और थर्टी टू आपके जस्ट, जस्टिस हैं वहाँ पर, जज हैं वहाँ पर, जिसमें से चार महिलाएं हैं, तीन यहाँ पर लिखी हुई हैं। बीवी नागरत्ना आने वाले समय में अगर ये कुछ सब कुछ सही रहता है तो हो सकता है कि भारत की पहली चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने, महिला, पहली female chief justice of India बने, यानी कि आपकी पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बन सकती हैं। इनके पूरे हैं, ठीक है। हाँ, सैंतालीस में जो थे वो शरद अरविंद बोबड़े थे। किस राज्य सरकार ने तीन नए जिलों सेमिन्यू, न्यूलैंड और चुमू केदिमा का निर्माण की घोषणा की है? तो ये है नेफ्यू रियो। नागालैंड में तीन नए जिले बनाए गए हैं। कहाँ नए जिले बनाए गए? नागालैंड में तीन नए जिले बनाए गए हैं। इसके अलावा अब नागालैंड में कुल कितने जिले हो गए हैं ये बताइए, नागालैंड में कुल कितने जिले हो गए हैं? गरीब किसान का बेटा कह रहा है कि सर ये चश्मा मत लगाया करो, अंधे लग रहे हो। अबे नाम तुम्हारा सही नहीं, कम से कम बातें सही कर लिया करो, हैं? किसी आदमी की आंख जाना कितना बड़ा दुर्भाग्य होता है, तुम बड़े आराम से बोल देते हो कि अंधे लग रहे हो, है? खाना खाते हो कि गोबर खाते हो? थोड़ा थोड़ा खाना खाया करो, बुद्धि सही से काम करेगी, है ना।
पंद्रह जिले हो गए हैं नागालैंड में। हम पूछ रहे हैं नागालैंड में कितने जिले हैं, वो कह रहा है चश्मा क्यों लगाते हो, अंधे लग रहे हो। अबे तुम हमें अंधे लगने से मतलब है कि पढ़ने से मतलब है? बहुत उड़ाए जाओगे। कायदे से बात किया करो एकदम, बड़े छोटे का थोड़ा लिहाज रखा करो। घर वालों ने यही सिखाया है क्या? नहीं, ब्लॉक नहीं करूंगा, मजा आती है। 2021 के लिए बीबीसी की sports personality of the year का पुरस्कार किसने जीता है? बहुत लकी हो कि भगवान ने तुमको सही सलामत बनाया है। उन लोगों से पूछो, कभी भी किसी की अपंगता का मजा मजाक मत उड़ाया करो, कभी भी नहीं, है ना। एक चीज अगर मैं आपको बताऊं, अगर आपकी ये जो उंगली है ना, आपको लगता हुआ ये आपकी काम नहीं करेगी तो कुछ नहीं होगा। एक दिन अगर ये काम नहीं करेगी ना, आप लिख नहीं पाओगे सही से, आपको इतना दुख होगा कुछ कहने को नहीं। चलो, BBC sports personality of the year, right answer is Emma Raducanu. नाम थोड़ा गलत लिखा हुआ है, एमा राधा कानू। कहाँ की है? ब्रिटेन की। ये पूछा जा सकता है किस देश से संबंधित है, ब्रिटेन की है। अच्छा, क्या खेलती है ये? टेनिस, टेनिस प्लेयर है ब्रिटेन की। और अभी हाल ही में तो एक ग्रैंड स्लैम भी जीता। कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता एमा रादुकानू ने? कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता बताओ, कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता अभी राधाकानू ने? कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता था? चलो बता देना, तुम लोग थोड़ा पीछे चल रहे हो। हाल ही में किस हवाई अड्डे ने अंतरराष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार जीता? अंतरराष्ट्रीय नहीं, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड जीता। किसने जीता? US Open. Very good, US Open is the right answer. अच्छा, यूएस ओपन का मेल किसने जीता था? पुरुषों वाला किसने जीता US Open? US Open is the right answer. Right answer is Hyderabad airport. Hyderabad airport जो है ये देश का सबसे बढ़िया एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड पाया है हैदराबाद एयरपोर्ट, हैदराबाद इंटरनेशनल। नहीं, नोवाक जोकोविच ने नहीं जीता है, गलत। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडरों के लिए पुलिस में आरक्षण की व्यवस्था की है? यूएस ओपन नोवाक जोकोविच ने नहीं जीता, यूएसए तो नहीं जीत पाया। Dmitry Medvedev is the right answer, Dmitry Medvedev is the right answer. ध्यान रखो, मैं यूएस ओपन की बात कर रहा हूं, Medvedev is the right answer.
कर्नाटक सरकार ने कहा है कि भाई अब पुलिस में आप ट्रांसजेंडरों को भी भर्ती कर सकते हैं। कितना आरक्षण दिया है? एक प्रतिशत का आरक्षण दिया है, एक प्रतिशत ट्रांसजेंडर आएंगे। 2002 में गोधरा दंगों का नेतृत्व करने वाले किस पूर्व सुप्रीम कोर्ट के जज का भी हाल ही में निधन हो गया? फटाफट करिए। जीटी नानावटी, गोधरा दंगों में ये जांच कर रहे थे। गिरीश ठाकुर दाल नानावटी को उन्नीस सौ चौरासी और सिख विरोधी दंगों की जांच के लिए कमेटी में बैठाया गया था। अभी गुजरात में उनका निधन हो गया। भारत में हर साल राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? भारत में हर साल राष्ट्रीय किसान दिवस जो है ये आपका जब तक पूरी तरह से आंख ठीक नहीं हो जाती, तेईस दिसंबर। चौधरी चरण सिंह हमारे देश के पांचवें मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री, उनकी जन्मतिथि के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है तेईस दिसंबर को। तो तेईस दिसंबर को भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के उपलक्ष्य में पूरे देश में मनाते हैं राष्ट्रीय किसान दिवस। अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से चौदह जनवरी उन्नीस सौ तक प्रधानमंत्री के रूप में सेवा की थी। ठीक है, तेईस दिसंबर। अच्छा, बाईस दिसंबर को क्या मनाते हैं हम लोग? बाईस दिसंबर को भी कुछ मनाते हैं, बताओ मुझे क्या मनाते हैं? बाईस को मनाते हैं, फिर बीस को भी, बाईस छोड़ो तुम बीस इक्कीस ही बता दो। नेतृत्व प्रतिबद्धता के लिए संयुक्त राष्ट्रीय महिला पुरस्कार किसने जीता? यूएन का वीमेन अवार्ड है ये, नेतृत्व लीडरशिप कमिटमेंट के लिए किसने जीता है? लीडरशिप कमिटमेंट के लिए। शेयर करते रहना भाई। सिमोना बाइल्स टाइम एथलीट हो गई, बीबीसी स्पोर्ट्स एथलीट हो गई, अवनी लेखारा बेस्ट डेब्यू हो गई पैरालंपिक गेम्स में। Divya Hegde is the right answer. Divya Hegde की तस्वीर आप देख सकते हैं। दिव्या हेगड़े जो है वो बेरू इन्वायरमेंट सोल्यूशन नाम से एक संस्था चलाती हैं। कहां पर चलाती हैं? बेरू इन्वायरमेंट सोल्यूशन नाम से एक संस्था चलाती हैं, और ये संस्था ये चलाती हैं कर्नाटक के उडुपी में। इनको इसीलिए ये अवार्ड दिया गया है क्योंकि इन्होंने पुरुष और महिला के बीच में लैंगिक समानता के लिए कार्य किया। इसके अलावा एक याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, दिव्या कर्नाड को आपका पहली महिला थी जिनको फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड दिया गया था। इसके अलावा इस बार आपका जो पद्मश्री अवार्ड दिया गया वो तुलसी गौड़ा। आपसे पूछा जा सकता है तुलसी गौड़ा का संबंध कहाँ से है, तो तुलसी गौड़ा जो है ये हलक्की ट्राइबल वीमेन से बिलोंग करती हैं। बहत्तर वर्ष की आयु में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्मश्री पुरस्कार 2020 वाले में इनको ये अवार्ड दिया गया है। कर्नाटक से बिलोंग करती हैं, इनका याद रखिएगा। ये प्रश्न पूछा जा सकता है, मुझे बहुत हद तक एक नहीं होता सिक्स सेंस मेरा कहता है कि ये सवाल जरूर आएगा, तुलसी गौड़ा का संबंध कहाँ से है। ठीक है, तुलसी गौड़ा का संबंध कहाँ से है? पैदल जाती हैं और उन्होंने बहुत बड़ा एरिया जो है छोटे छोटे पौधे लगाकर जंगल में बदल दिया।
एशियाई पुरुष हॉकी चैंपियनशिप में भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता? एशियाई पुरुष हॉकी चैंपियनशिप में भारतीय पुरुष भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता? तो यहां पर भी हमें ब्रॉन्ज मेडल से ही संतोष करना पड़ा, हमने पाकिस्तान को हराया ब्रॉन्ज मेडल। एशियाई पुरुष हॉकी चैंपियनशिप में भारतीय टीम ने कांस्य पदक जीता है। इसके अलावा अगर बात करें तो ये आपका ढाका में हो रहा था और इससे पहले भारत आठ बार ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत चुका है, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस, बावन, छप्पन, चौंसठ और अस्सी में। ठीक है, फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड है बेटा एक, और ये पहली बार किसी भारतीय को मिला था, दिव्या कर्नाट को, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। आजकल जो किसी भारतीय को पहली बार मिल रहा है ना, वो अवार्ड काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यूनिकॉर्न की मेजबानी करने वाला भारत कौन सा स्थान है? यूनिकॉर्न का मतलब ये हो गया कि भारत में कितने ऐसे एंटरप्रेन्योर हैं या कितने ऐसे स्टार्टअप हैं जिनका वन बिलियन डॉलर पार कर गया है, तो भारत तीसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर अमेरिका है और जहां पे दो सौ चौवन यूनिकॉर्न है। यूनिकॉर्न ऐसी कंपनियां होती हैं जिनका वन बिलियन डॉलर से अधिक हो जाता है उद्यम का मूल, और चीन में पिछहत्तर यूनिकॉर्न है, बाद में तैंतीस है। ठीक है, आईसीआर के पिछले एक साल का Current Affairs. हाल ही में प्रकाशित बैचलर डैड नामक पुस्तक किसने लिखी है? आओ एक एक करके बात करते हैं। स्मृति ईरानी की पुस्तक है लाल सलाम। स्मृति ईरानी की पुस्तक कौन सी है? लाल सलाम। सुधा कृष्ण मूर्ति की the sage with two horns, अभी सबसे नई पुस्तक आई है, the sage with two horns. Kareena Kapoor Khan की प्रेगनेंसी बाइबल, प्रेगनेंसी बाइबल। ठीक है, राइट आंसर है तुषार कपूर। तुषार कपूर जो हैं, इन्होंने सरोगेटी की मदद से एक बच्चे को अपनाया है और वो बच्चे के ऊपर ही उन्होंने ये पुस्तक लिखी है। इसका नाम है बैचलर डैड। इसका नाम क्या है? Bachelor dad. राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है ये प्रतिवर्ष आपका 24 दिसंबर को मनाते हैं। ठीक है, 22 दिसंबर को हमने अभी पूछा था, तो क्या मनाते हैं? नेशनल मैथमेटिक्स डे। क्या मनाते हैं? National mathematics day. और 23 दिसंबर को हमने क्या बताया अभी? किसान दिवस मनाते हैं। तो ये थोड़े थोड़े पास वाले याद रखिएगा। उपभोक्ता अधिकार दिवस की बात की जाए तो एक वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे भी होता है। तो वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे जो है वो 15 मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे कब मनाते हैं? 15 मार्च को। तो कंफ्यूज मत होइएगा, नेशनल वाले की हम लोग ने बात की है, तो नेशनल वाला हम लोग कब मना रहे हैं? शेयर कराओ भाई एक बार कस के सभी लोग दम लगा के, एक आखिरी बार चांस लगाओ कि ताकि 200 हम लोग पहुंच जाएं। मैं भी तो अपनी थोड़ी सी एनर्जी बढ़ाता हूं अभी, अब मैं अंत समय पे आ गए हैं हम लोग, तो इसको बनाते हैं। देखिए, जब भी आप उपभोक्ता हैं, जागो ग्राहक जागो, तो एक बात याद रखिएगा, इसमें अभी हाल ही में एक अधिनियम आया था नाइनटीन एटी सिक्स को उसने रिप्लेस किया है। आपको छह राइट दिए गए हैं। कितने राइट आपको दिए गए हैं इस अधिनियम के तहत? छह राइट दिए गए हैं, ये जरूर याद रखिएगा। आपको उपभोक्ता अधिकार अधिनियम के तहत कितने अधिकार प्राप्त हैं? छह अधिकार आपको प्राप्त हैं, ठीक है, छह अधिकार आपको प्राप्त हैं। मदर तेरेसा मेमोरियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? मदर तेरेसा मेमोरियल अवार्ड सामाजिक कार्यों के लिए दिया जाता है और ये डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को, विद्युत मोहन तकाचार और रिद्धिमा पांडे तीनों को दिया गया है। All of the above is the right answer, all of the above is the right answer. Mother Teresa memorial award, Mother Teresa memorial award ये विद्युत मोहन है जिनको अभी हाल ही में earth shot prize, earth shot prize जिसे आप कह सकते हैं इको ऑस्कर भी बोला जा रहा है, इसे कौन सा ऑस्कर बोला जा रहा है? इको ऑस्कर अवार्ड भी बोला जा रहा है। ये किसको मिला? विद्युत मोहन, विद्युत मोहन को तकाचार के लिए, इनका जो संस्था है वो तकाचार है। इसके अलावा रिद्धिमा पांडे जो है इन्हें भारत की ग्रेटा थनबर्ग के रूप में जाना जाता है, ये भी उत्तराखंड की रहने वाली है, इनको भी अभी हाल ही में अवार्ड दिया गया। इससे पहले विद्युत मोहन को पिछले साल young champions of the earth का अवार्ड भी दिया गया था। ये पराली जलाने वाले हैं ना, पराली ना जलाना पड़े उसको लेकर के है, ठीक। आगे, सैफ अंडर 19 वीमेन्स चैंपियनशिप किस देश ने जीती है? सैफ अंडर 19 वीमेन्स चैंपियनशिप किस देश ने जीती है? शेयर कराएं भाई सभी। ये बांग्लादेश ने जीती है, महिला चैंपियनशिप है, बांग्लादेश ने भारत को रख जीता। अनुभवी स्पिनर जिन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी, उनका नाम क्या है? हरभजन सिंह। हरभजन को ध्यान से सुनो, उन्होंने कर दिया घोषणा कि अब हम नहीं खेलेंगे। आंचल ठाकुर ने एफआईएस एल्पाइन स्कीइंग प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो यहां पर इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल से इन्हें संतोष करना पड़ा, लेकिन इस तरीके से प्रतियोगिता में जीतने वाली ये पहली खिलाड़ी बन गई हैं। अभी एक नाम आपको जरूर याद रखना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि अभी हाल ही में आपके बीजिंग में शीतकालीन ओलंपिक होंगे। विंटर ओलंपिक कहाँ पे होंगे? बीजिंग में होंगे। वहां पे भारत की तरफ से केवल एक आदमी जो है वो विंटर ओलंपिक में जा रहा है, उसका नाम है आरिफ खान। आरिफ खान कहाँ से बिलोंग करते हैं? जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हैं। तो आरिफ खान को बताने के लिए मुझे ये न्यूज रखनी पड़ी, ठीक। बत्तीस वर्षों से शानदार सेवा के बाद तेईस सितंबर 2021 को विशाखापट्टनम में कौन सेवा मुक्त हो गया? तेईस सितंबर को कौन सेवा मुक्त हो गया? तो right answer is INS Khukri जो है उसको सेवा मुक्त कर दिया गया है। आईएनएस खुकरी अब हमारे सेना का हिस्सा नहीं है। हाल ही में किस प्रसिद्ध मलयालम फिल्म निर्माता का निधन हो गया? इनका नाम देखकर बताइए।
नेक्स्ट सीजीएल के लिए आप पिछले छह महीने का current affairs आपको पढ़ना पड़ेगा, यानी कि अगर आप अप्रैल में एग्जाम देने जा रहे हैं तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। मैंने कहा था बढ़ो, तुम लोग और घट गए। मलयालम तो ये है के एस के एस सेतु माधवम, के एस के एस सेतु माधवन। भाई एक बार लाइक कर दो खटाखट सब सभी लोग फटाफट, दो सौ पहुंचाओगे, एक बहुत मस्त कहानी सुनाऊंगा, एकदम मोटिवेट हो जाओगे, चार्ज अप हो जाओगे। प्रसिद्ध मलयालम फिल्म निर्माता के एस सेतु माधवन का निधन हो गया। अब मैं थोड़ा तेज करता हूँ। भारत में हर साल सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट बताओ, सुशासन दिवस कब मनाते हैं भारत में हर साल? पच्चीस दिसंबर को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि इसी दिन अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म हुआ था। चांडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स याद है? चांडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स में भारत का रैंकिंग कितना था? चांडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स में भारत का रैंकिंग कितना था? गुड गवर्नेंस इंडेक्स में भारत का रैंकिंग जो था वो आता था 49। कितना था? 49। एक सौ देशों में, एक सौ चार देशों में 49 था। चांडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स की बात कर रहा हूं मैं। पच्चीस दिसंबर 2021 को स्पेस एजेंसी ने दुनिया के सबसे बड़े टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया, उसका नाम क्या है? जी हाँ, उसका नाम है आपका, नासा ने लॉन्च किया James Webb telescope. James Webb telescope जो है ये एरियन फाइव रॉकेट से छोड़ा गया था और ये आपका हबल टेलीस्कोप की जगह लेगा। हबल टेलीस्कोप की तस्वीरें ये हैं और जेम्स ई वेब जो नासा के सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटर थे उन्हीं के नाम पर जेम्स वेब टेलीस्कोप का नाम रखा गया था। भारतीय मूल के किसको दक्षिण अफ्रीका के सर्वोच्च न्यायिक पीठ में, दक्षिण अफ्रीका के सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त किया गया? तो उनका नाम है नरेंद्रन कोलापन, नरेंद्रन जोडी कोलापन, नरेंद्रन जोडी कोलापन। साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? Cyril Ramaphosa. साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? Cyril Ramaphosa. केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा कहां पर भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया गया? तो ये नई दिल्ली में खोला गया है और इस पार्क की खासियत यह है कि यहाँ पे जितनी भी इमारतें बनाई गई हैं, बाईस इमारतों की कलाकृतियां हैं यहाँ पर और वो सब कचड़े से बनाई गई हैं, है ना। इसको किससे बनाया गया? अपशिष्ट सामग्री यानी कि कचड़े से बनाया गया। पच्चीस दिसंबर को किस राज्य सरकार ने मुफ्त स्मार्टफोन योजना शुरू की? योगी जी आ गए हैं तो right answer is Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में पच्चीस दिसंबर को मुफ्त में स्मार्टफोन बांटे गए। सुशासन सूचकांक 2021 के अनुसार किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? गुड गवर्नेंस इंडेक्स किसने जारी किया था? अमित शाह जी ने जारी किया था और इस पर टॉप पर रहा है आपका गुजरात। इस पर टॉप पर कौन सा रहा है? गुजरात जो है वो आपका टॉप पर रहा है। ठीक है, आगे सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को कब तक बढ़ा दिया? गरीब कल्याण अन्न योजना का मतलब यह है कि आपको पांच किलो गेहूं या चावल अलग से मिल रहे थे, तो वो अभी खत्म हो गई थी नवंबर में, तो उसको मार्च 2022 तक बढ़ा दिया गया है। कब तक बढ़ा दिया गया है? मार्च 2022 तक। सिंपल सिंपल करते चले जाओ।
पीएम मोदी ने हाल ही में 11,000 करोड़ रुपए से अधिक की जल विद्युत परियोजना की उद्घाटन कहां पर किया? रेणुका डैम पूछा जा सकता है कहां पर बनाया गया है। तो पीएम मोदी जो हैं हिमाचल प्रदेश में गए, एक दिन 11,000 करोड़ रुपए की योजनाओं का उद्घाटन कर आए, हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो पीएम ने रेणुका जी बांध परियोजना की आधारशिला रखी और 40 मेगावाट की ये योजना है। तो रेणुका जी पूछा जा सकता है धौल से, वैसे उन्होंने चार वहां पर की हैं, लुहरी स्टेज वन, धौला सिद्ध और सावरा कुड्डू। इस बार विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती है? इस बार विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती? फटाफट करो। विजय हजारे ट्रॉफी भी हिमाचल प्रदेश ने जीती, मतलब हिमाचल में ग्यारह हजार करोड़ की परियोजना का उद्घाटन भी हुआ और विजय हजारे ट्रॉफी भी हिमाचल प्रदेश ने जीत ली है। हिमाचल प्रदेश ने किसको हटाया? हराया, तमिलनाडु की टीम को हरा दिया। किसको हराया? तमिलनाडु को टीम को हरा दिया। अनुकृति उपाध्याय की कौन सी पुस्तक ने अभी हाल ही में जीता है सुशीला देवी पुरस्कार 2021? सुशीला देवी पुरस्कार 2021 किसने जीता है? जिन्होंने लाइक नहीं किया भाई 500 लाइक तो मुझे चाहिए, शेयर कराओ एक बार, 500 लाइक करेंगे हम लोग, ठीक है? करेंगे ना? नहीं करेंगे? अरे उम्मीदों पर दुनिया कायम है, 500 लाइव करेंगे अभी हम लोग। नटमेग कर्स अमिताभ घोष की है, पिरानेसी सुसाना क्लार्क की है, इन्हें वीमेन फिक्शन अवार्ड मिला अभी। प्रॉमिस डैमन गलगुट की है, मैन बुकर पुरस्कार मिला। राइट आंसर है किंत्सुगी। किंत्सुगी जो है ये पुस्तक किसकी है? ये आपकी है अनुकृति उपाध्याय की। अनुकृति उपाध्याय की दो पुस्तकें और हैं, दौरा और भौरी, जापानी सराय भी है, इसमें काफी उन्होंने किया, लेकिन सुशीला देवी पुरस्कार उनको मिला है कित्सुगी के लिए। किसकी अध्यक्षता में नागालैंड की अफस्पा वापसी के लिए एक जांच पैनल का गठन किया गया? किसकी अध्यक्षता में नागालैंड में अफस्पा की वापसी के लिए जांच का गठन वापस किया गया है? तो ये है विवेक जोशी। विवेक जोशी क्या है? आपके जनसंख्या आयुक्त हैं, यानी कि जनगणना आयुक्त है, सॉरी सेंसस कमिश्नर है। अरे अरे भूरा लाल पूरी क्लास में रोता ही रहा। हाँ? Kashmir the quest for peace in troubled land, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? बस खत्म होने वाला, मुश्किल से मुश्किल पांच मिनट और चलेगा। राइट आंसर ये निर्मल चंद्र विज। निर्मल चंद्र विज जो हैं ये जनरल रहे, सेना प्रमुख रहे, तो पूर्व भारतीय सेना प्रमुख जनरल निर्मल चंद्र विज की किताब है ये, Kashmir conundrum the quest for peace in a troubled land. रक्षा मंत्री ने अभी हाल ही में कहां पर ब्रह्मोस मिसाइल निर्माण इकाई का सफल परीक्षण किया है? तो ब्रह्मोस का जो सफल निर्माण इकाई का परीक्षण नहीं किया, उद्घाटन किया है, that is the Lucknow, Lucknow में किया गया है। ब्रह्मोस जो है वो ब्रह्मपुत्र की ब्रह्मपुत्र और रूस की मॉस्कोवा नदी में मिलाकर बना गया है। एक बार टॉपिक वाइज पुस्तक करा दीजिए, बिल्कुल करा देंगे। रोज अगर current affairs करोगे तो टॉपिक वाइज पुस्तक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, रोज कराता हूं मैं।
है ना। ब्रह्मोस कहां पर लगाई जा रही है? ब्रह्मोस की यूनिट कहां लगाई है? लखनऊ में। नोबेल शांति पुरस्कार विजेता आर्क बिशप डेसमंड टूटू का अभी हाल ही में निधन हो गया, वे किस देश से संबंधित थे? डेसमंड टूटू का अभी हाल ही में निधन हो गया, वो किस देश से संबंधित थे? तो याद रखिएगा वो आपके साउथ अफ्रीका से संबंधित थे और पहले अश्वेत बिशप थे, मतलब पादरी थे, और नोबेल शांति पुरस्कार विजेता भी थे। उन्हें 1984 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। 1984 में अपने अश्वेत लोगों को आगे लाने के लिए उनको यह पुरस्कार दिया गया था। वे दक्षिण अफ्रीका के पहले ब्लैक एंग्लिकन आर्क बिशप थे। सीईबीआर के अनुसार भारत कब तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा? सीईबीआर के अनुसार भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कब तक बन जाएगा? तो राइट आंसर है 2031 तक। यहाँ पर पूरे पूरे चांस है कि भारत तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। और अभी स्थिति है कि हम सातवें नंबर पर हैं, 2031 तक हम तीसरे नंबर पर पहुंच जाएंगे। यूनाइटेड स्टेट पहले से दूसरे पे पहुंच जाएगा, जबकि चाइना दूसरे से पहले नंबर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा। ये अपने आप में एक बड़ा आंकड़ा था। राज्य स्वास्थ्य सूचकांक का चौथा संस्करण, कौन सा संस्करण? चौथा संस्करण नीति आयोग द्वारा जारी किया गया। इस सूचकांक में किस राज्य ने समग्र सूचकांक की श्रेणी में प्रथम स्थान प्राप्त किया? किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो ये है आपका केरला। केरला ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है, जबकि यूपी लास्ट में रहा है, लेकिन यूपी ने इंक्रीमेंटल रैंक में पहला स्थान हासिल किया है, यानी काफी अच्छे सुधार किए यूपी ने, जबकि केरला जो है वो टॉप पर रहा हुआ। दूसरे नंबर पर तमिलनाडु, तीसरे नंबर पर तेलंगाना। दूसरे नंबर पर तमिलनाडु, तीसरे नंबर पर तेलंगाना। नीति आयोग ने इसे जारी किया है, ध्यान रखिएगा। फोर्थ एडिशन था। कौन सा एडिशन था? फोर्थ एडिशन था। भारत कब यूएनएससी की आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता करेगा? भारत जनवरी 2022 में आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता करने वाला है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रसिद्ध निकायों में से एक है, मतलब जो उसके पांच अंग हैं, जो छह अंग हैं उनमें से एक ये है। आर्टिकल नंबर 23 में आता है। 10 सदस्य और 5 सदस्य के 5 परमानेंट हैं, 10 हर साल चुने जाते हैं। भारत का इसमें ये आठवां कार्यकाल चल रहा है और नरेंद्र मोदी यूएनएससी की बैठक की अध्यक्षता करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री हैं। किसे वैश्विक पर्यावरण और जलवायु कार्रवाई नागरिक पुरस्कार दिया गया? अभी हाल ही में किसे अवार्ड दिया गया? आपका global environment climate action citizen award. तो ये आपके दिया गया विरल देसाई को। विरल देसाई को ग्रीन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ग्रीन मैन ऑफ इंडिया भी विरल देसाई को कहा जाता है। ये अकेले एकमात्र भारतीय हैं जिनको ये अवार्ड यहां पर मिला है। ये मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के, सॉरी, विरल देसाई सूरत के, सूरत के उधना, मध्य प्रदेश नहीं सूरत याद रखिएगा, सूरत के उधना रेलवे स्टेशन को इन्होंने ग्रीन रेलवे स्टेशन में कन्वर्ट किया था। किस राज्य में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन किया जा रहा है? तो तानसेन उत्सव हमेशा मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाता है। 25 से लेकर 30 दिसंबर तक इसका आयोजन हुआ। इस बार ये इसका 97 संस्करण था। कौन सा संस्करण था? 97 था। लेकिन इस बार कालिदास सम्मान दिया गया है, तानसेन सम्मान नहीं दिया गया है।
कार्तिक कुमार मुंबई और पंडित विक्कू नारायण को कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया। मध्य प्रदेश याद रखिएगा। किस लेखक द्वारा the Modi gambit decoding Modi नामक पुस्तक लिखी गई? मोदी गैम्बिट डिकोडिंग मोदी 2.0 नामक पुस्तक जो है वो संजू वर्मा द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है? संजू वर्मा। ये भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं और अर्थशास्त्री भी हैं। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मींदम मंजप्पाई योजना शुरू की है? मींदम मंजप्पाई माना पीले रंग का झोला, प्लास्टिक के थैली के उपयोग को कम करने के लिए मींदम मंजप्पाई योजना तमिलनाडु सरकार ने शुरू की है। तमिलनाडु सरकार ने अभी घोषणा की थी कि वो एक नवंबर को अपना स्थापना दिवस नहीं मनाएंगे, वो अब 18 जुलाई को अपना स्थापना दिवस मनाएंगे। ये बात याद रखिएगा। ये किसने घोषणा की है? तमिलनाडु ने। मयिलादुथुरई, मयिलादुथुरई तमिलनाडु का अड़तीसवां डिस्ट्रिक्ट है। तमिलनाडु के कितना डिस्ट्रिक्ट? अड़तीसवां जिला जो है तमिलनाडु में कौन सा बना है? मयिलादुथुरई बना है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने आईसीआरए ने भारत का वास्तविक घरे सकल घरेलू उत्पाद वित्त वर्ष 2022-23 में किस दर से बढ़ेगा, क्या बताया? उन्होंने बताया जीडीपी भारत की 9% से ग्रोथ करेगी। आईसीएआर ने ये घोषणा की। किसने ये घोषणा की? आईसीएआर ने। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 29 दिसंबर को सुराई इको टूरिज्म जोन और काकरा क्रोकोडाइल ट्रेल का उद्घाटन किया है? तो सुराई इको टूरिज्म जोन और काकरा क्रोकोडाइल ट्रेल ये उत्तराखंड में ओपन हुआ है। ये कहां पर ओपन हुआ है? उत्तराखंड में। ठीक है, और जिन्होंने भाई अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक कर दो वीडियो को, कम से कम 500 लाइक तो कर ही सकते हैं हम लोग, इतना तो हो ही सकता है ना आपसे, हो सकता है कि नहीं हो सकता। आगे, अटल रैंकिंग 2021 के अनुसार किस संस्थान ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो अटल रैंकिंग जारी की गई तो इसमें आईआईटी मद्रास जो है वो टॉप पर आया। कौन टॉप पर आया? आईआईटी मद्रास जो है वो टॉप पर आया है। ये तो अभी 2-3 दिन पहले का ही है। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने आपातकालीन स्थिति में प्रतिबंधित उपयोग के साथ कार्बोवैक्स और कोवैक्स के टीके के साथ एक दवा को भी मंजूरी दी है। उस दवा का नाम क्या है? उस दवा का नाम है मोलनुपिरवीर। उस दवा का नाम क्या है? मोलनुपिरवीर। टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले भारतीय विकेट कीपर कौन बन गए? मैंने कहा था ना एक क्वेश्चन और आएगा ऋषभ पंत से जुड़ा हुआ, तो that is the right answer Rishabh Pant. Rishabh Pant ने धोनी को पीछे छोड़ दिया है। उन्होंने 26 मैचों में 100 विकेट ले लिए हैं, जबकि धोनी को 36 मैच लगे थे। न्यू डेवलपमेंट बैंक के चौथे नए सदस्य के रूप में किसे शामिल किया गया? न्यू डेवलपमेंट बैंक के चौथे नए सदस्य के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो that is the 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 किसको शामिल किया बताओ, किसको शामिल किया गया? Egypt is the right answer. Right answer क्या है? इजिप्ट को शामिल कर लिया।
मिश्र। ब्रिक्स देशों का बैंक है न्यू डेवलपमेंट बैंक। एनडीबी का मुख्यालय कहां पर है, कोई बताएगा? एनडीबी का मुख्यालय कहां पर है? संघाई, चाइना में। एनडीबी का मुख्यालय यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो मुख्यालय है वो चाइना में है। वर्तमान समय में मार्कस प्राडो ट्राइजो जो हैं वो इसके हेड हैं। मार्कस प्राडो ट्राइजो कहाँ के हैं? ब्राजील के हैं, याद रखिएगा, ठीक है। इससे पहले अभी बांग्लादेश, संयुक्त राज्य, संयुक्त अरब अमीरात और उरुग्वे को अपने नए सदस्य के रूप में स्वीकार किया गया था। निरस्त्रीकरण पर यूएन सम्मेलन में भारत का नया स्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? तो निरस्त्रीकरण पर सम्मानित किए गए हैं सीपी गोयल, चंद्र प्रकाश। ना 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 गड़बड़ कर दिया मैंने, ये सीपी गोयल नहीं, ये तो अनुपम रे हैं भाई, टकले हैं। Anupam Ray is the right answer. Anupam Ray, Anupam Ray जो हैं ये पंकज शर्मा का जगह लेंगे। पंकज शर्मा में को अभी मैक्सिको भेज दिया गया, मैक्सिको का राजदूत बना दिया। उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया? उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया है? रानी लक्ष्मीबाई, वीराना Rani Lakshmibai railway station, Rani Lakshmibai railway station. Mexico में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अभी बात करी हम लोग ने, पंकज शर्मा मैक्सिको में भारत के नए राजदूत बनाए गए। सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया? कुमार राजेश चंद्र रिटायर हो गए, उनकी जगह नए आए हैं, उनका किसको दिया गया है? संजय अरोड़ा को। संजय अरोड़ा अभी आईटीबीपी के हैं, आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल के रूप में काम कर रहे हैं, एक्स्ट्रा प्रभार इन्हें मिल गया। अच्छा, अभी हाल ही में सीलवर्धन सिंह, सीलवर्धन सिंह को अपॉइंट किया गया, किसका? सीआईएसएफ का डीजी बनाया गया है ना। अतुल करवाल को भी अभी हाल ही में डीजी बनाया गया। अतुल करवाल को किसका डीजी बनाया गया? NDRF, national disaster response force, राष्ट्रीय संकट मोचन बल, ठीक है, हाँ जी। वन महानिदेशक और विशेष सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ये हैं फॉरेस्ट डायरेक्टर, आप डायरेक्टर ऑफ फॉरेस्ट भी कह सकते हैं, Chandra Prakash Goyal, CP Goyal is the right answer, CP Goyal is the right answer. और आज का आखिरी प्रश्न, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रर्बन मिशन को लागू करने में कौन सा राज्य जो है वो शीर्ष स्थान हासिल किया है? जिन्होंने लाइक नहीं किया भाई लाइक कर दो फटाक से, बस 500 लाइक कर दो, फिर मैं चला जाऊं, फिर मैं चला जाऊंगा, कोई बिना कुछ बोले चुपचाप चला जाऊंगा। और अगर आप 500 लाइक अभी कर देंगे तो पीडीएफ आपको विद इन फाइव मिनट उपलब्ध होगी, विद इन फाइव मिनट में आपको पीडीएफ दे दूंगा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी, आज का आखिरी क्वेश्चन खत्म, दैट्स ऑल.
फिर भी जल्दी किया आज हमने। Telangana is the right answer. Shyama Prasad Mukherjee rurban mission को लागू करने वाला तेलंगाना जो है वो पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर आपका तमिलनाडु है और फिर गुजरात है। ठीक है, चलो बाय बाय, टेक केयर। मैंने सोचा था आज 500 लाइव करेंगे हम लोग, कोई नहीं, एक ना एक दिन हो ही जाएंगे। आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और जिन अभी मैं चाहता तो हो सकते थे, मतलब जैसे देख पा रहा हूँ कि 470 लाइक हैं, नॉट बैड, रिस्पॉन्स ठीक ही था, जितने लोग जानते हैं कम से कम उतने तो आए, तो ठीक रहा current affairs, मज़ा आया। चलो फिलहाल लाइक कर दो जिन्होंने लाइक नहीं किया, मैं बार बार देख रहा हूँ जो लोग लेट आए हैं भाई वो लोग लाइक कर दो, जिन्होंने नहीं किया है ना वो लोग कर दो। अब देखो डिसलाइक वाला ऑप्शन तो खत्म ही हो गया था, क्यों अपना डिसलाइक बर्बाद करते हो, लाइक ही कर दो। तुम तुम किसी के तो काम आओ, मेरे ही काम आ जाओ, तुम लोग मुझे ही लाइक कर दो बस। चलो bye bye, take care, good night. कल सुबह मिलते हैं 8 बजे, current affairs आएगा। और यार 24-25 लाइक रह गया, 24-25 लाइक नहीं कर सकते तुम लोग, अपने अपने घरों के अलग अलग फ़ोन से लाइक कर दो। 500 लाइक करोगे तो ही मैं जाऊँगा, नहीं तो मैं बैठा हूँ यहीं। हम भी बैठे हैं, तुम भी बैठो आराम से। Bye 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 bye. आपका दिल तो नहीं दुखा, हमारा क्यों दुखेगा भाई। कब होती है क्लास? हर रोज़ होती है, रोज़ ही होती है भाई। अगर अभी 500 कर दोगे मैं तुम्हारे सामने पीडीएफ अपलोड करूंगा, देखना चाहे। 500 हो नहीं जाएगा। कुछ सुनाइए सर, कुछ बताइए। अब देखो 20 लोग बचे हैं केवल, कर दो, मैं करा के जाऊंगा 500। मैं अभी जिद्दी हूँ। स्टोरी थक गया हूँ यार, 2 घंटे से लगातार बोल रहा हूँ, 2 घंटे हो गए ना बोलते बोलते। आज तो पानी भी नहीं रखा था, पानी भी नहीं पिया। आप बहुत क्यूट हो सर। अच्छा खत्म, टाटा बाय बाय। करण की क्लास डेली होती है राधा मोहन, सुबह 8 बजे हो रही है। एक स्टोरी सुनाइए सर। स्टोरी यार याद नहीं आ रही। देखो एक बंदे ने लाइक किया फिर उसने कुछ और कर दिया, भाई ऐसा मत करो, है ना। अभी 480 480 देखे थे मैंने, एक ने बदल दिया। चलो कोई बात नहीं, चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर। कर ही देना है तुम लोग। मैं सोचा था 5 मिनट में पीडीएफ मिल जाए तुम लोगों को, लेकिन तुम लोग चाहते ही नहीं हो। नहीं चाहते हो, ले लो पीडीएफ, ले लो पीडीएफ तो ले ही लो कम से कम। स्टोरी यार याद नहीं आ रही अभी, अभी याद होती तो।